Hello students, welcome to RBE। और आज की जो हमारी क्लास है वो है adjective. Adjective का मतलब होता है विशेषण। विशेषण और विशेषण क्या होता है? विशेषण का मतलब होता है विशेषता बताने वाले शब्द। विशेषता बताने वाले शब्द। तो यानी कि जो शब्द विशेषता को बताते हैं, यानी क्वालिटी को बताते हैं, उसको हम कहते हैं विशेषण। तो देख लेते हैं एक डेफिनेशन के थ्रू इसको समझ लेते हैं। तो हमारी जो डेफिनेशन है वो adjective की, वो है एन adjective, यानी कि एक adjective, कोई भी एक adjective जो कि एक शब्द है और क्वालिफाई करता है, यानी कि विशेषता को बताता है किसी भी नाउन या प्रोनाउन की। यानी कि जो शब्द किसी भी नाउन, नाउन मतलब संज्ञा और प्रोनाउन मतलब सर्वनाम, जो शब्द किसी भी संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता को बताते हैं, यानी कि उसके गुणों को क्वालिफाई करते हैं, गुणों को बताते हैं, उसके गुणों को बताते हैं या फिर उसकी विशेषता को बताते हैं, उन शब्दों को हम क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं, यानी adjective कहते हैं। तो an adjective is a word that qualifies a noun और अ प्रोनाउन। तो adjective की डेफिनेशन को हमने समझ लिया। अब जो ये adjective होते हैं ये, अ, कई टाइप्स के होते हैं। तो अब इनके टाइप्स के बारे में देख लेते हैं कि कौन-कौन से टाइप के adjective होते हैं। अ, इसके टाइप्स को देखने से पहले कुछ एग्जाम्पल के थ्रू हम इसकी डेफिनेशन को एक बार और समझ लेते हैं। जैसे he is a fat boy. अभी यहाँ पे हमने जो सेंटेंस लिखा है सामने, तो उसमें क्या लिखा है कि he is a fat boy, वह एक मोटा लड़का है। तो वह क्या है? हमारा प्रोनाउन है। बॉय क्या है? हमारा नाउन है। तो यानी कि वो जो लड़का है वो हमारा कैसा है? मोटा। यानी कि हमने उसकी विशेषता को बताया है, उसकी क्वालिटी को बताया है, उसके गुण को बताया है कि वो लड़का मोटा है। तो जो ये फैट वर्ड है, ये फैट वर्ड हमारा क्या है? ये adjective है। ये फैट वर्ड हमारा adjective है। एक और देख लेते हैं, जैसे she is a beautiful girl, कि वह एक सुंदर लड़की है। तो अब हम उस लड़की की क्वालिटी के बारे में बता रहे हैं, उसके गुण के बारे में बता रहे हैं कि वो लड़की कैसी है, वो ब्यूटीफुल है। तो ब्यूटीफुल क्या हो गया? ये adjective हो गया। तो ये हमारा adjective है। तो अब ये जो adjective होते हैं इनके टाइप्स के बारे में पढ़ लेते हैं हम। types of adjective, यानी adjective के प्रकार, विशेषण के प्रकार। तो ये एट टाइप्स के होते हैं। Adjective जो होते हैं हमारे एट टाइप्स के होते हैं। तो सबसे पहला जो adjective है adjective ऑफ क्वालिटी, इसको हम कहते हैं हिंदी में गुणवाचक। क्या बोलते हैं? गुणवाचक विशेषण। पहले इनको हम हिंदी में मीनिंग समझ लेते हैं कि किसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, जिससे कि हमें अच्छे से क्लियर हो जाए और हम इसको आगे इसकी डेफिनेशन को अच्छे से समझ सके। तो adjective ऑफ क्वालिटी, क्वालिटी का मतलब होता है गुण, तो गुणवाचक विशेषण।
नेक्स्ट है हमारा प्रॉपर adjective, तो इसको हम बोलेंगे व्यक्तिवाचक विशेषण, व्यक्तिवाचक विशेषण। उसके बाद थर्ड नंबर पे आता है हमारा adjective ऑफ नंबर। नंबर से हमें पता चलता है संख्या के बारे में, तो इसको हम बोलते हैं संख्यावाचक, संख्यावाचक विशेषण। उसके बाद आता है डिमॉन्स्ट्रेटिव। डिमॉन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है किसी की ओर संकेत करना, पॉइंट आउट करना, किसी की ओर इशारा करना। तो डिमॉन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है हमारा संकेतवाचक, संकेतवाचक विशेषण। नेक्स्ट है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव। जैसे नाम से ही पता चला है डिस्ट्रीब्यूट करना, तो डिस्ट्रीब्यूटिव का मतलब होता है हिंदी में वितरण, तो इसको हम बोलते हैं वितरणवाचक, वितरणवाचक विशेषण। नेक्स्ट है हमारा इंटेरोगेटिव। जैसे नाम से ही पता चल रहा है इंटेरोगेटिव यानी इंटेरो कर रहे हैं, प्रश्न पूछ रहे हैं, क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम, तो ये हो जाएगा हमारा प्रश्नवाचक। नेक्स्ट है हमारा adjective ऑफ क्वांटिटी। क्वांटिटी का मतलब होता है किसी भी आ, वस्तु की मात्रा को बताना। क्वांटिटी मतलब होता है परिमाण, तो इसको हम बोलते हैं परिमाणवाचक, परिमाणवाचक। नेक्स्ट है हमारा next and last eight number का, जिसका जो है हमारा पॉजिटिव। अब पॉजिटिव मतलब होता है अधिकार दिखाना, तो इसको बोलते हैं हम अधिकारवाचक, या फिर हम किसी से रिलेट करना, यानी कि पॉजिटिव मतलब होता है रिलेट करना भी होता है, इसलिए इसको संबंधवाचक भी कहते हैं, संबंधवाचक। तो आपको ये आ, समझ में आ गए होंगे types of adjective. ये एट टाइप्स के होते हैं और हमने इनके नाम जो है हिंदी और English दोनों में कर लिए हैं। तो अभी इनको अब आगे चलते हैं और उनको डेफिनेशन के थ्रू अलग अलग एग्जाम्पल के थ्रू अलग अलग इसको समझते हैं। तो देखते हैं सबसे पहले हमारा adjective ऑफ क्वालिटी के बारे में। adjective ऑफ क्वालिटी का मतलब होता है गुणवाचक विशेषण, यानी कि किसी भी शब्द की, किसी भी नाउन की या किसी भी प्रोनाउन की विशेषता को बताना, यानी उसके गुणों का वर्णन करना, उसके गुणों को बताना, तो उसको बोलते हैं हम adjective ऑफ क्वालिटी। तो यहाँ पे देख लेते हैं एडजेक्टिव्स, वे विशेषण दैट शो, जो शो करते हैं द काइंड और क्वालिटी ऑफ ए पर्सन और थिंग, यानी कि किसी भी पर्सन व्यक्ति और किसी भी थिंग यानी वस्तु, किसी भी पर्सन और किसी भी थिंग की क्वालिटी को बताते हैं, उसके प्रकार को बताते हैं कि वो किस टाइप का है, उसकी क्वालिटी क्या है। तो जो शब्द हमें किसी भी पर्सन और किसी भी थिंग की क्वालिटी और उसके टाइप्स यानी उसके प्रकार को बताते हैं, आ, उसकी विशेषता को बताते हैं, तो उनको हम बोलते हैं adjective ऑफ क्वालिटी। क्या बोलते हैं? Adjective of quality. तो जैसे देख लेते हैं एग्जाम्पल, जैसे हमने देखा गुड, कि वो लड़का कैसा है, अच्छा है। तो गुड हमें क्या बताया, लड़के की क्वालिटी बता रहा है, किसी भी वस्तु पर्सन की क्वालिटी को गुड बता रहा है। कोई वस्तु भी बहुत अच्छी हो सकती है, आ, कोई वस्तु अच्छी है, कोई पर्सन अच्छा है, तो गुड हमें उसके गुण के बारे में बता रहा है। फिर है बैड। बैड यानी कोई वस्तु या कोई व्यक्ति बुरा है, बैड उसकी क्वालिटी है। स्ट्रोंग। उसके बाद देख लेते हैं वीक, Thin, thin, active, beautiful, fat, small, long, short, etcetera. तो बहुत सारी विशेषताएं होती हैं, बहुत सारे वर्ड होते हैं ऐसे ही जो हमें क्वालिटी के बारे में बताते हैं। तो कुछ वर्ड हमने यहाँ पे लिखे हैं तो आपको समझ में आ गया होगा कि गुड है कोई चीज़, बैड है, स्ट्रोंग है, या कोई कमज़ोर है, वीक है, पतला है, मोटा है, काला है, एक्टिव है, बहुत सुंदर है, ब्यूटीफुल है, हैंडसम है। तो ये सब हमें क्या बता रहे हैं, पर्सन या थिंग की क्वालिटी के बारे में बता रहे हैं। अब जो adjective ऑफ क्वालिटी होता है उसको हम दो तरीके से देखते हैं, दो तरीके से, दो प्रकार से हम उसको शो करते हैं, दो तरीके से हम उसको देखते हैं, दो तरीके से हम उसको यूज करते हैं। तो सबसे पहले हम उसका यूज करेंगे एट्रीब्यूटिव, मतलब कि हम उसको एट्रीब्यूटिवली भी यूज कर सकते हैं और प्रेडिकेटिव भी यूज कर सकते हैं। अब ये देख लेते हैं पहले एट्रीब्यूटिव क्या होता है और प्रेडिकेटिव क्या होता है। एट्रीब्यूटिव का मतलब होता है गुणात्मक, यानी कि गुणात्मक तरीके से जब हम उसको देखते हैं, ठीक है। और प्रेडिकेटिव मतलब होता है विधेयात्मक, विधेयात्मक इसको बोलते हैं विधेयात्मक। अब दोनों में क्या डिफरेंस है, इन दोनों को हम कैसे पहचानेंगे, तो देख लेते हैं हम। सबसे पहले हम देखते हैं एट्रीब्यूटिव यूज। एट्रीब्यूटिव जैसे मैंने आपको बताया गुणात्मक, यानी कि किसी भी नाउन की गुण को बताना। तो देखो व्हेन, जब एक adjective is used, used किया जाता है बिफोर नाउन, नाउन से पहले। जब एक adjective को हम नाउन से पहले यूज करते हैं तो it is said to be used attributively, तो हम बोलेंगे कि वो गुणात्मक तरीके से यूज किया गया है, ठीक है, यानी कि उस नाउन की विशेषता को वो बता रहा है। तो देख लेते हैं कैसे, इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे हम। आ, जैसे the lazy boy was punished, तो यहाँ पे हमने एक सेंटेंस लिखा है the lazy boy was punished, कि जो लेजी लड़का था उसको पनिश किया गया। अभी यहाँ पे देखो नाउन है हमारा बॉय और नाउन से पहले हमारा क्या आ रहा है, adjective. नाउन से पहले हमने adjective का यूज किया है, तो यानी कि जो लेजी वर्ड है वो बॉय की क्वालिटी के बारे में बता रहा है और साथ में नाउन से पहले इसका यूज हुआ है। तो जिन शब्दों का यूज, जिन वर्ड्स का यूज, जिन adjective का यूज नाउन से पहले किया जाता है वो होते हैं एट्रीब्यूटिव, तो उनको हम एट्रीब्यूटिव यूज कहते हैं, ठीक है। अभी नेक्स्ट देख लेते हैं प्रेडिकेटिव। प्रेडिकेटिव यूज क्या होता है, व्हेन एन adjective, जब एक adjective का यूज, जब एक adjective का यूज आफ्टर वर्ब, यहाँ आप देखेंगे कि किसके बाद हो रहा है, वर्ब के बाद, तो हम उसको बोलते हैं प्रेडिकेटिवली, कि उसको प्रेडिकेटिवली यूज किया गया है। <clears throat> अभी प्रेडिकेटिव होता क्या है, ये वर्ड जो आया है प्रेडिकेट से आया है, प्रेडिकेट। तो अभी मैं आपको बताती हूँ कैसे। तो देखो कोई भी जो सेंटेंस होता है वो कैसे बनता है, तो कोई भी सेंटेंस बनता है सब्जेक्ट plus verb plus object से। तो किसी भी सेंटेंस का स्ट्रक्चर ऐसा होता है, पहले सब्जेक्ट आता है, फिर वर्ब आता है और उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है। तो सब्जेक्ट जो है हमारा वो तो सब्जेक्ट हो गया, सब्जेक्टिव पार्ट हो गया, सब्जेक्ट जो है हमारा वो तो सब्जेक्ट पार्ट हो गया। उसके बाद जो बाकी वाला जो सेंटेंस हमारा बचता है, जो बाकी का हमारा जो सेंटेंस बचता है, वर्ब और ऑब्जेक्ट, वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, ये सारा जो पार्ट उसको हम बोलते हैं प्रेडिकेट, इसको हम बोलते हैं प्रेडिकेट। ठीक है, ये वाला तो है हमारा सब्जेक्ट और ये वाला पार्ट है हमारा प्रेडिकेट, यानी कि कोई भी सेंटेंस दो पार्ट से मिलके बना है, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट। प्रेडिकेट में वर्ब और ऑब्जेक्ट आते हैं और सब्जेक्ट तो होता ही है। सब्जेक्ट के बाद जितना भी बाकी बचा है, वर्ब के बाद वाला जितना भी सेंटेंस बचा है वो हमारा प्रेडिकेट पार्ट होता है। तो अगर उस प्रेडिकेट पार्ट में कोई adjective आ जाता है तो उस adjective को हम प्रेडिकेटिव यूज कहते हैं, यानी उसे कहते हैं कि वो प्रेडिकेटिवली यूज हुआ है, यानी कि प्रेडिकेटिव पार्ट में उसका यूज किया गया है। तो एट्रीब्यूटिव क्या है कि अगर नाउन से पहले आ रहा है तो वो सब्जेक्ट के अंदर भी हो सकता है और प्रेडिकेट के भी अंदर हो सकता है, जो नाउन की विशेषता को बता रहा है। बट विशेषता तो यहाँ ये नाउन और प्रोनाउन की ही बताएगा प्रेडिकेटिव पार्ट में भी, लेकिन ये क्या होगा, ये उसके वर्ब के बाद होगा, आफ्टर द वर्ब होगा, तो उसको हम बोलेंगे प्रेडिकेटिवली यूज किया गया है। तो इसको हम सेंटेंस के थ्रू देख लेते हैं, जैसे द वे वॉज लॉन्ग। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है कि वे वॉज लॉन्ग, रास्ता लंबा था। अब यहाँ पे देखो द वे क्या है, सब्जेक्ट है, और वॉज से लेकर लॉन्ग तक का जो पार्ट है वो क्या है, प्रेडिकेट, इसको बोलते हैं प्रेडिकेट। अब इस प्रेडिकेट पार्ट में लॉन्ग वर्ड का यूज हुआ है, यानी कि adjective का यूज हुआ है। तो ये adjective हमारा किस तरह से यूज हुआ है, ये प्रेडिकेटिवली यूज हुआ है, यानी कि प्रेडिकेटिव यूज हुआ है इसका। तो इस वाले को हम बोलेंगे प्रेडिकेटिव यूज। अगर हम इसको इस तरह से लिखें कुछ, अभी मैं दोनों में डिफरेंस अभी यहीं पर बता देती हूँ आपको। अगर हम इसको लिखें a long journey, a long journey is troublesome, तो हम यहाँ पर देख सकते हैं आ लॉन्ग जर्नी, तो लॉन्ग का शब्द, जो लॉन्ग वर्ड है हमारा, लॉन्ग शब्द है जो हमारा, वो हमारे नाउन से पहले आया है, तो ये कौन सा यूज हुआ, एट्रीब्यूटिव। तो ये एट्रीब्यूटिव यूज हुआ और ऊपर वाला जो लॉन्ग है ये हमारा प्रेडिकेटिवली यूज हुआ है। तो ये दोनों में आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा, एट्रीब्यूटिव और प्रेडिकेटिव यूज क्या होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं अपना प्रॉपर adjective. तो सबसे पहले हमने समझा फर्स्ट एडजेक्ट जो हमारा फर्स्ट adjective था वो हम देख चुके हैं। आ, तो अब देख लेते हैं अपना प्रॉपर adjective. तो प्रॉपर adjective क्या होता है? जैसे कि मैंने आपको ये बताया कि प्रॉपर मतलब होता है व्यक्तिवाचक। प्रॉपर का मतलब अभी मैंने आपको बताया था कि व्यक्तिवाचक होता है, यानी कि किसी भी व्यक्ति से रिलेटेड। ठीक है, तो यहाँ पे हम डेफिनेशन समझ लेते हैं पहले। An adjective which is formed, जो कि बना है from the proper noun, proper noun से। तो देखो जो adjective प्रॉपर नाउन से ही बना है उसको हम प्रॉपर adjective कहते हैं। प्रॉपर नाउन कौन से होते हैं? किसी भी व्यक्ति का नाम, मतलब किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान का जो नाम होता है वो प्रॉपर नाउन होता है, और उससे बनने वाले adjective को, उससे बनने वाले adjective को हम प्रॉपर adjective कहते हैं। जैसे कुछ वर्ड्स यहाँ पे देख लेते हैं। हमने देखा इंडियन। इंडियन क्या है हमारा? adjective है, और ये किससे बना है? इंडिया से। इंडिया क्या है? प्रॉपर नाउन। तो इंडिया जो प्रॉपर नाउन है उससे हमने क्या बनाया है? इंडियन adjective. ठीक है, तो ये हमारा हो गया इंडियन, क्या हो गया? ये हमारा हो गया प्रॉपर adjective, प्रॉपर adjective. ठीक है, अभी हम देख लेते हैं जैसे ब्रिटेन। अब जो ब्रिटेन वर्ड है उससे हम क्या बनाएंगे? ब्रिटेन वर्ड से हम एक adjective बना रहे हैं। ब्रिटेन हमारा क्या है? प्रॉपर नाउन है, और इससे जो हम adjective बना रहे हैं वो होगा हमारा ब्रिटिश। ये हमारा ब्रिटिश। अब जो ये ब्रिटिश वर्ड है ये किससे बना है? प्रॉपर नाउन से। तो ये हमारा हो गया प्रॉपर adjective, इसको हम बोलेंगे प्रॉपर adjective. तो I think आपको ये समझ में आ गया होगा कि किसी भी प्रॉपर नाउन से बनने वाले adjective को हम प्रॉपर adjective कहते हैं। आ, जैसे एक सेंटेंस के थ्रू इसको और समझ लेते हैं। I am an Indian, I am an Indian, कि मैं एक इंडियन हूं। तो इंडियन जो वर्ड आया है ये हमारा adjective है, बट कौन सा? प्रॉपर, because ये इंडिया वर्ड से बना है। नेक्स्ट देख लेते हैं, जैसे he is a Canadian student. तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं? He is a Canadian student. अब जो कैनेडियन वर्ड है, कैनेडियन वर्ड हमारा प्रॉपर adjective है because ये बना है कनाडा से। कनाडा एक प्रॉपर नाउन है जिससे हमारा बना है कैनेडियन। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि प्रॉपर adjective क्या होते हैं। नेक्स्ट चलते हैं अपने adjective ऑफ क्वांटिटी की तरफ। Adjective ऑफ क्वांटिटी, जैसे मैंने आपको बताया क्वांटिटी यानी कि कितनी मात्रा है उसकी। तो हम देख लेते हैं कि यहाँ पे कितनी मात्रा है, कि how much, कितना इसमें मात्रा हमारे पास गिवन है। कोई भी ऑब्जेक्ट हमारे पास कितना है, कि एक किलो है, दो किलो है, आ, कुछ ज़्यादा है, कम है, कितना है। तो इससे हमें पता चलता है उसकी क्वांटिटी के बारे में। क्वांटिटी का मतलब होता है मात्रा, यानी कि परिमाण।
तो हम देख लेते हैं परिमाण के बारे में। तो देखते हैं एन adjective that show, जो कि शो करता है हाउ मच, क्या शो करता है, हाउ मच यानी कि कितनी, how much of a thing कि चीज कितनी है, हमारे पास कितनी चीज है, कितना उसका परिमाण है, कितनी उसकी मात्रा है, तो उसको बोलते हैं हम adjective ऑफ क्वांटिटी। तो इसको देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल, यहाँ पे एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे हमने देखा एनफ, एनफ यानी कि कोई चीज हमारे पास काफी मात्रा में है, या फिर सम कुछ मात्रा में है, या फिर लिटिल यानी कम है, या फिर मच ज्यादा है, या फिर नो नहीं है, एक्सेट्रा। तो ऐसे वर्ड हमें देखने के लिए मिलते हैं जिससे हमें पता चले कि हमारे पास जो चीज़ है वो कम है, ज़्यादा है, थोड़ी है, बहुत है या नहीं है, आ, या अधिक है। तो ऐसे वर्ड का हमें पता चलता है। तो इसको एग्जाम्पल देख लेते हैं इसके हम, जैसे ही हैड नो मनी, आ, उसके पास कोई भी पैसे नहीं थे, ही हैड नो मनी, तो उसके पास कोई भी पैसे नहीं थे। तो हमने देखा नो कि परिमाण कितना है हमारा, नहीं है, तो ये हमारा क्या हो गया, adjective ऑफ क्वांटिटी, इसको हम बोलेंगे adjective ऑफ क्वांटिटी। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं हम, जैसे आई हैव सम गोल्ड, कि मेरे पास कुछ गोल्ड है, तो सम से पता चला हमें कि कितना गोल्ड है मेरे पास, कुछ गोल्ड है। नेक्स्ट देख लेते हैं, ही हैज मच वाटर, कि उसके पास काफी, मतलब उसके पास अधिक पानी है, मच पानी है, यानी कि काफी पानी है उसके पास। तो हमें पता चला कितना पानी है, मच वाटर है उसके पास। तो इसके लिए हमें क्या पता चला कि पानी की मात्रा कितनी है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा adjective ऑफ क्वांटिटी के बारे में कि adjective ऑफ क्वांटिटी वाले जो वर्ड होते हैं उससे हमें पता चलता है कि किसी वस्तु की कितनी मात्रा है। ठीक है, तो ये हमें शो करता है how much of the things के बारे में। तो नेक्स्ट चलते हैं अपने adjective ऑफ नंबर के बारे में। तो देखो अब नंबर का मतलब होता है संख्या, तो यहाँ पे हमें क्या पता चलेगा, adjective की संख्या के बारे में पता चलेगा कि भाई वो संख्या में कितने हैं, उससे हमें संख्या के बारे में पता चलता है। तो देख लेते हैं इसमें एन adjective, एक adjective that show, जो कि शो करता है हाउ मेनी पर्सन्स, कि कितने पर्सन्स हैं या कितनी चीजें हैं। तो यहाँ पे हम पर्सन और वहां पे तो था how much की कितनी मात्रा है, परिमाण में हमें पता चलता है कि कितनी मात्रा है, क्वांटिटी में हमें पता चलता है कि कितनी मात्रा या परिमाण है। और यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि how many यानी कि नंबर में कितने हैं। तो इसका मतलब क्या है कि नंबर में कितने हैं, आर मीट और इन व्हाट ऑर्डर, और किस ऑर्डर पे हैं। एक तो हमें ये पता चला कि वो नंबर में कितने हैं, दूसरा हमें ये पता चला कि किस ऑर्डर पे हैं, कि फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, किस ऑर्डर पे है। तो हमें किसी भी पर्सन के प्लेस के ऑर्डर का हमें यहाँ पे पता चलता है। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं यहाँ पे हम, जैसे हमने कहा कि हाउ मेनी पर्सन्स, तो हम देखेंगे वन है, टू है, थ्री है, फोर है, एक्सेट्रा। तो हमें ये पता चलता है कि कितने हैं यहाँ पर। या फिर हम देख लेते हैं कि किस नंबर पे है, जैसे कि फर्स्ट है, फर्स्ट नंबर पे है, या फिर सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, तो हमें उनके ऑर्डर का पता चलता है। तो इन वाले नंबर से, यानी कि जो हमने नंबर लिखे हैं यहाँ पे आ, कि कितने पर्सन है या कितनी थिंग है, उनके हमें नंबर का और उनके ऑर्डर का पता चलता है। अब जो ये हमारे एडजेक्टिव ऑफ नंबर होते हैं वो हमारे दो टाइप के होते हैं। एडजेक्टिव ऑफ नंबर दो टाइप के होते हैं। एक तो है हमारा डेफिनेट। अब देख लेते हैं डेफिनेट। डेफिनेट का मतलब होता है निश्चित, निश्चित, और इनडेफिनेट मतलब होता है अनिश्चित। ठीक है, तो डेफिनेट मतलब निश्चित और इनडेफिनेट मतलब अनिश्चित। तो इनकी डेफिनेशन देख लेते हैं हम। डेफिनेट, सबसे पहले हम बात करेंगे डेफिनेट के बारे में। डेफिनेट जैसे मैंने आपको बताया कि निश्चित होते हैं, तो डेफिनेट डिनोट्स, डेफिनेट क्या डिनोट करते हैं? एग्जैक्ट नंबर। ये हमारा एक एग्जैक्ट नंबर डिनोट करते हैं कि निश्चित नंबर है कि हाँ इतनी ही है संख्या, ना इससे कम ना इससे ज्यादा। तो जो डेफिनेट नंबर होते हैं ये हमारे दो टाइप के होते हैं। डेफिनेट नंबर दो टाइप के नंबर होते हैं। नंबर एक होता है कार्डिनल और दूसरा होता है ऑर्डिनल। अब ये कार्डिनल और ऑर्डिनल ये क्या चीज है? जो कार्डिनल नंबर होते हैं ये हमारे होते हैं काउंटिंग नंबर। इनको हम काउंटिंग नंबर भी बोलते हैं, यानी कि जिनसे हम काउंट करते हैं। काउंट हम कहाँ से शुरू करते हैं? वन टू थ्री से। तो हमारे जो नंबर होंगे one two three four, one two three four five etcetera so on. तो ये चलते रहते हैं, कभी खत्म नहीं होते। तो ये तो है हमारे कार्डिनल नंबर। और ऑर्डिनल नंबर होता है कि हमारा कि व्यक्ति किस ऑर्डर पे खड़ा है या कोई चीज किस ऑर्डर पे है। तो ये होते हैं हमारे first, second, third, fourth, fifth etcetera. और ये भी चलते रहते हैं, कभी खत्म नहीं होते, और कार्डिनल भी कभी खत्म नहीं होते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब ये एग्जैक्ट नंबर है, यानी कि इनको हम घटा बढ़ा नहीं सकते। कोई चीज एक है तो एक ही है, कोई चीज दो है, दो लिखी है तो वो निश्चित ही है कि दो ही है। तो इसमें एग्जाम्पल हम देख लेते हैं इसके, जैसे आई हैव टू पेंसिल्स, कि मेरे पास दो पेंसिल्स हैं। तो अब मेरे पास क्या है, दो है, निश्चित है संख्या, यानी कि हमें ये वर्ड जो है यहाँ पे टू पेंसिल ये नहीं बता रहा कि यहाँ पे कितनी पेंसिल है, चार है या पांच है, ये तो नहीं बोल रहा, या फिर कुछ है या फ्यू है, ऐसे भी कुछ नहीं पता चल रहा। यहाँ हमें एग्जैक्ट नंबर पता चल रहा है कि संख्या में वो दो ही हैं। या फिर हम देख लेते हैं he has four bananas, कि उसके पास चार बनानाज हैं। तो देखो संख्या में क्या है, संख्या हमारी बिल्कुल निश्चित है कि उसके पास चार बनानाज है। तो यहाँ पे वो कोई घटना या बढ़ना नहीं हो रहा है, बिल्कुल एग्जैक्ट नंबर है। आ, तो ये आपको समझ में आ गया होगा डेफिनेट नंबर का। तो अब देख लेते हैं इनडेफिनिट नंबर। इनडेफिनिट जैसे नाम से ही पता चल रहा है अनिश्चित। अनिश्चित मतलब यहाँ पे नंबर जो इनकी संख्या है वो हमें बिल्कुल एग्जैक्टली पता नहीं चलती है कि कितने हैं। तो indefinite does not denote an exact number. तो यहाँ पे बिल्कुल भी हमें एग्जैक्ट नंबर का पता नहीं चलता है, डज नॉट यानी कि नहीं पता चलता है इसमें कि हमारे पास संख्या कोई भी चीज़ कितने नंबर में है, कितनी संख्या में है, सेंटेंस हमें इसका बारे में आभास नहीं होता, एग्जैक्ट नंबर बिल्कुल पता नहीं चलता है। तो इसमें एग्जाम्पल देख लेते हैं हम। इसके एग्जाम्पल है जैसे कि सम यानी कि कुछ, या फिर होता है लिटिल यानी कम, फ्यू, फ्यू मतलब कुछ, आ, या फिर हम देख लेते हैं मैनी, मैनी मतलब बहुत से, और या फिर सर्टेन एक्सेट्रा। तो ऐसे कुछ नंबर हमें देखने के लिए, मतलब ऐसे कुछ वर्ड हमें यहाँ देखने के लिए मिलते हैं जिससे हम एग्जैक्टली पता नहीं लगा सकते कि वो संख्या में कितने हैं। तो एग्जाम्पल के, एक एग्जाम्पल देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे I have some mangoes, कि मेरे पास कुछ आम है, सम मैंगोज। तो यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पर सम मैंगोज, तो आम तो है और कुछ है, एग्जैक्टली नहीं पता कि वो कितने हैं, कि पाँच है, आठ है, दस है, ये नहीं पता, बट हमारे पास कुछ आम है। इससे, इस सेंटेंस से हमें ये पता चलता है। तो अभी हमने क्या देखा था, अभी हमने ये देखा था कि जो हमने पिछला रूल देखा था, पिछली वाली जो हमने डेफिनेशन देखी थी adjective ऑफ क्वांटिटी वाली, तो उसमें भी हमने यही वर्ड देखे थे, some, little, few, many, no, much, यही सारे वर्ड देखे थे। तो इसमें और उसमें क्या फर्क है, तो ये देख लेते हैं एक बार कि जो हमारे adjective ऑफ क्वांटिटी होते हैं, adjective ऑफ क्वांटिटी प्लस यहाँ पे जो भी आता है वो मटेरियल नाउन होता है, मटेरियल नाउन। तो जो adjective ऑफ क्वांटिटी होते हैं उनके साथ हम मटेरियल नाउन का यूज करते हैं। बट यहाँ पे जो हम देख रहे हैं adjective ऑफ नंबर देख रहे हैं, तो जरूरी नहीं कि यहाँ पे मटेरियल नाउन हो, जरूरी नहीं यहाँ पे मटेरियल नाउन हो। जैसे हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया कि I have some mangoes, तो ये वाला जो सम होगा ये फिर होगा काउंट करने वाला, यानी कि मैंगोज को तो हम काउंट कर सकते हैं बट मटेरियल नाउन को हम काउंट नहीं कर सकते। तो जो मटेरियल नाउन है उसके साथ जो नाउन, उसके साथ जो adjective होगा वो क्वांटिटी होगा, और जो जिनको हम काउंट कर सकते हैं उनके साथ जो नाउन होगा वो हमारा नंबर वाला होगा, यानी adjective ऑफ नंबर होगा। तो ये फर्क होता है दोनों में।
वर्ड सारे वही हैं, सम है, लिटिल है, फ्यू है, मैनी है, मच है, नो है, सर्टेन है, वर्ड अधिकतर वही है, बट दोनों में क्या फर्क है कि क्वांटिटी में हम उनको काउंट नहीं कर सकते जिसके बारे में हम पूछ रहे हैं, जिस वस्तु की मात्रा के बारे में हम पूछ रहे हैं, और नंबर में हम उनको काउंट कर सकते हैं। तो दोनों में आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं अपने डिमॉन्स्ट्रेटिव adjective की तरफ। अब जो ये डिमॉन्स्ट्रेटिव adjective है इसका मतलब होता है संकेतवाचक, कि पॉइंट आउट करना किसी की वस्तु की तरफ या किसी पर्सन की तरफ संकेत करना, तो इसको हम बोलते हैं संकेतवाचक। तो देख लेते हैं द adjective that points out. देखो यहाँ पे आपको पता चल गया होगा points out which person और thing is meant is known as demonstrative adjective. तो ये हमारा क्या है, डिमॉन्स्ट्रेटिव adjective है। अब डिमॉन्स्ट्रेटिव adjective और डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, हमने एक पढ़ा था डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन और अब हम पढ़ रहे हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव adjective. तो यहाँ पे दोनों में डिफरेंस देखेंगे। आ, वैसे मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ इसके बारे में, जब मैंने प्रोनाउन वाली क्लास ली थी तो उसमें मैंने बता दिया था दोनों में क्या डिफरेंस है, फिर भी एक थोड़ा सा यहाँ पर समझ लेंगे। अभी देख लेते हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव adjective कौन से होते हैं। तो ये होते हैं आपके दिस, दैट, दीज, दोज और आपका सच। ठीक है, तो ये होते हैं आपके दिस, दैट, दीज, दोज और such. This, that, these, those, such. तो ये जो adjective हैं ये हमारे प्रोनाउन भी हैं, दिस, दैट, दीज, दोज तो हमारे प्रोनाउन भी हैं और ये हमारे adjective है। अभी दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे हमने देखा, यहाँ पे हमने देखा this pen, that book, these girls, these girls, those boys. तो यहाँ पे देखो ये क्या है, सब हमारे adjective है। कैसे हमने पहचाना कि ये adjective है, क्योंकि इनके साथ नाउन लगा है। ये आप देख सकते हो नाउन है सबके साथ। जिन वर्ड्स के, जिन डिमॉन्स्ट्रेटिव adjective यानी कि जिनके साथ दिस, दैट, दीज, दोज जिनमें नाउन होता है वो हमारे adjective होते हैं, और जिनके साथ नाउन नहीं होता वो हमारे प्रोनाउन होते हैं। तो देख लेते हैं आप यहाँ पे, जैसे दिस पेन इज माइन, कि यह पेन मेरा है, तो इस पेन के साथ जो दिस लगा है वो क्या होगा, adjective होगा। क्या होगा, adjective. या अगर हम देखें दिस इज माई पेन, तो यहाँ पे हमने देखा दिस इज माई पेन, तो जो ये वाला दिस होगा ये होगा प्रोनाउन। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि अगर नाउन से पहले दिस, दैट, दीज, दोज इनका यूज हो रहा है तो ये adjective की तरह वर्क करेंगे। अगर दिस के बाद नाउन नहीं लग रहा है तो वो वाला दिस, दैट, दीज, दोज जिनके बाद नाउन नहीं लग रहा है तो वो प्रोनाउन की तरह बिहेव करेंगे। तो आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं अपने डिस्ट्रीब्यूटिव adjective की तरफ। अब जो डिस्ट्रीब्यूटिव adjective है वो हमें जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि वितरणवाचक, कोई चीज को हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो एक adjective ऐसा जो कि रेफर करता है, रेफर करता है to each one of number, यानी कि नंबर में से हर एक को, हर एक के बारे में, जैसे बहुत सारे लोग खड़े हैं उसमें से ईच वन को रेफर करता है। वो किसको रेफर करता है? ईच वन, यानी कि जितने भी नंबर्स हमारे पास है हर एक नंबर को रेफर करता है डिस्ट्रीब्यूटिव, यानी कि सबको दी जाए वो चीज, हर एक को, ईच एवरी सबको दी जाए, तो वो हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव adjective होता है। अब इसको हम देख लेते हैं कि कौन कौन से होते हैं ये डिस्ट्रीब्यूटिव adjective. तो ये जो adjective होते हैं ये हमारे होते हैं ईच, एवरी, ईदर और हमारा एंड नीदर। तो यहाँ पे हमारा देखो each, every, either and neither, तो ये होते हैं हमारे डिस्ट्रीब्यूटिव adjective. और इनके बाद हमेशा क्या आता है? नाउन आता है, प्लस नाउन, नाउन का यूज होता है, क्योंकि अगर इनके बाद नाउन नहीं आ रहा तो ये adjective नहीं है। अब जब इनके बाद नाउन आता है तभी ये adjective बनते हैं। अगर इनके बाद नाउन नहीं आ रहा तो ये क्या बन जाते हैं? हमारे प्रोनाउन बन जाते हैं। जैसे कि अभी मैंने आपको पहले वाले रूल में बताया, पहली वाली डेफिनेशन में समझाया, तो सेम थिंग यहाँ पर है। अगर ईच के बाद कोई नाउन आ रहा है तो वो adjective होगा, अगर ईच के बाद कोई नाउन नहीं आ रहा है तो वो adjective नहीं होगा। ऐसे ही सबके साथ है, चारों के साथ ही ऐसा है, ईच, एवरी, ईदर और नीदर, सबके साथ ही ऐसा है, प्लस नाउन। तो नाउन का यूज होने से ही ये adjective बनता है। तो देख लेते हैं यहाँ पे हम कुछ सेंटेंस के थ्रू यहाँ पे हम समझ लेते हैं। जैसे each student had a book, कि हर स्टूडेंट के पास बुक है। तो देखो ईच के साथ किसका यूज हुआ है? स्टूडेंट का। अब यहाँ पे ईच के साथ स्टूडेंट का यूज हुआ है तो ये हमारा adjective है। क्या है ये? adjective. ठीक है, तो यहाँ पे ये हमारा adjective है। एक और देख लेते हैं हम यहाँ पे, ईदर बॉय इज लाइंग, तो ईदर बॉय इज लाइंग, तो यहाँ पे देखो ईदर वर्ड किसके साथ आया? बॉय के, तो ये हमारा adjective है। एक और देख लेते हैं यहाँ पे, either of you is intelligent, तो हमने देखा ईदर ऑफ यू इंटेलिजेंट, तो यहाँ पे देखो ईदर ऑफ यू, ईदर के बाद यहाँ पे नाउन नहीं आ रहा है, यहाँ पे नाउन नहीं आया, तो ये हमारा क्या होगा? प्रोनाउन होगा।
ठीक है, तो ये हमारा प्रोनाउन होगा। तो अभी आपको समझ में आ गया होगा कि अगर डिस्ट्रीब्यूटिव adjective के साथ नाउन नहीं आ रहा है तो वो प्रोनाउन की तरह बिहेव करेगा, अगर उसके साथ नाउन आ रहा है तो वो adjective की तरह बिहेव करेगा। तो नेक्स्ट देख लेते हैं अपना नेक्स्ट रूल, इंटेरोगेटिव adjective. अब इंटेरोगेटिव adjective जैसे आ, देख लेते हैं कि क्या होते हैं। इंटेरोगेटिव adjective होते हैं प्रश्नवाचक, ये होते हैं हमारे प्रश्नवाचक विशेषण, प्रश्नवाचक। ठीक है, अभी देख लेते हैं इसमें व्हाट, विच एंड हुज, ये तीनों हमारे क्या है, इंटेरोगेटिव adjective है। When they are used with noun. अब देखो यहाँ पे क्या कंडीशन है कि जब हम इनको नाउन के साथ यूज करते हैं, अगर हम इनको नाउन के साथ यूज कर रहे हैं तो ये adjective है, अगर नाउन के साथ यूज नहीं कर रहे हैं तो ये प्रोनाउन है। तो देख लेते हैं यहाँ पे हम विच बुक इज न्यू, तो यहाँ पे हमने देखा कि कौन सी बुक नई है, विच बुक, तो विच हमारा क्या आया है, adjective प्लस नाउन। तो यहाँ पे हमारा adjective प्लस नाउन है, तो ये हमारा क्या हो गया, इंटेरोगेटिव adjective हो गया। या अगर हम लिखे इसको ऐसे, विच इज योर शर्ट, कि तुम्हारी शर्ट कौन सी है, अगर हम यहाँ पे पूछ रहे हैं तो क्या कर रहे हैं हम, इसमें पूछ रहे हैं, यहाँ पे देखो क्वेश्चन तो पूछ रहे हैं यहाँ पर, लेकिन इसके साथ नाउन नहीं है। ये विच क्या है, अकेला है, ये वर्ब से पहले है और इसके साथ कोई नाउन नहीं है, तो ये हमारा प्रोनाउन होगा। क्या होगा, ये हमारा प्रोनाउन होगा। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं, जैसे हम विच पेन इज ब्लैक, कि कौन सा पेन ब्लैक है, तो यहाँ पे देखो विच के साथ क्या आया है, यहाँ पे पेन आया है, यानी कि नाउन आया है, तो ये हमारा adjective है। ठीक है, अगर हम पूछे यहाँ पे, अगर हम लिखे यहाँ पर what is your name, अगर हम पूछते हैं कि आपका नाम क्या है, तो अब देखो यहाँ पे व्हाट के बाद कोई भी नाउन नहीं है, तो ये हमारा प्रोनाउन है। तो ये डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा, इंटेरोगेटिव adjective और इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। प्रोनाउन में ऑलरेडी मैं ये सब बता ही चुकी हूँ, बट एक बार आपको दोबारा से रिवाइज हो जाएगा, जिससे कि इसलिए मैंने दोबारा बता दिया रिवाइज कराने के लिए। तो अभी देख लेते हैं नेक्स्ट, पॉजेसिव adjective. तो सेम वही आ गया हमारा, जैसे हमने पॉजेसिव प्रोनाउन में पढ़ा था और वहां पे भी मैंने इस adjective के बारे में ऑलरेडी थोड़ा बहुत समझा दिया था आपको। तो ये है हमारा पॉजेसिव adjective. तो देख लेते हैं वही इसमें क्या है, अधिकार बताना होता है, हक दिखाना होता है, संबंध बताना होता है, अधिकार के बारे में बात करता है, संबंध के बारे में बात करता है, हक के बारे में बात करता है। तो ये सारी चीजें हमें यहाँ पे देखने को मिलेंगी। तो एडजेक्टिव्स, एडजेक्टिव्स दैट शोज, जो शो करते हैं पोजीशन, पोजीशन मतलब अधिकार, हक, संबंध इज कॉल्ड पॉजिटिव, उनको पॉजिटिव कहते हैं। ठीक है, अभी यहाँ पे सीधा हम चलते हैं अपने एग्जाम्पल की तरफ। तो ये देख लेते हैं, जैसे माई, माई मतलब मेरा, योर, योर मतलब तुम्हारा, आर, आर मतलब हमारा, हिज उसका, हर उसका, इट्स एंड देयर। तो ये हो गया आपका, आ, हमारे पॉजेसिव adjective हो गए हैं ये। अब इसमें देख लेते हैं कि कैसे इनको हम यूज करते हैं। तो देखो, दिस इज माई हाउस, कि ये घर मेरा है। तो यहाँ पे घर पे किसका अधिकार है, मेरा, तो ये पॉजेसिव adjective हो गया। अब देखो इनके बाद जो पॉजेसिव adjective होते हैं, आ, ये adjective है और प्लस नाउन का यूज होता है। ये बात बहुत देने, ध्यान देने वाली है कि जितने भी हमारे adjective होते हैं अधिकतर उनके सबके बाद नाउन का यूज होता है। अब देख लेते हैं, जैसे माई ब्रदर इज टॉल, कि मेरा भाई लंबा है। तो देखो माई ब्रदर के साथ क्या आया है, माई आया है। यहाँ पे अधिकार दिखा रहा है कि मेरा भाई है, तो ये क्या हो गया हमारा माई यहाँ पर adjective हो गया। या फिर हम बोल दें कि that is your, that is your hotel, कि ये आपका होटल है। तो होटल के साथ हमने क्या लगाया है, योर लगाया है, और ये हमारा नाउन है, तो ये हमारा adjective हो गया। ठीक है, अभी आपको ये समझ में आ गई। या फिर एक और देख लेते हैं, जैसे इट्स कलर इज ब्लू, कि उसका, इसका कलर ब्लू है। तो कलर के, कलर क्या है, नाउन है, तो इसके साथ हमारा आया इट्स, तो ये हमारा adjective है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा adjective के बारे में, पॉजिटिव adjective क्या होते हैं। अभी हमने सारे डेफिनेशन पढ़ ली adjective की, उसके हमने टाइप्स पढ़ लिए, सबकी डेफिनेशन पढ़ ली हमने, जितने भी टाइप्स थे हमारे और उनके एग्जाम्पल को पढ़ लिया। अभी हम देख लेते हैं कि adjective को हम कैसे कंपैरिजन कर सकते हैं, कंपैरिजन ऑफ adjective के बारे में पढ़ लेते हैं। कंपैरिजन ऑफ एडजेक्टिव्स, तो हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, adjective के बीच में कंपैरिजन, कि इनकी तुलना करने वाले हैं कि adjective कैसे तुलना उनकी होती है, कैसे उनका कंपैरिजन किया जाता है। आ, तो देख लेते हैं एक डेफिनेशन के थ्रू। यहाँ पे एक डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है, उसको हम समझ लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पे देखो, an adjective comes in three degrees, कोई भी adjective आता है तीन डिग्रीज में, यानी कि तीन डिग्री में यूज किया जाता है आ, किसी भी adjective को। तो तीन डिग्री कौन सी है, positive, comparative and superlative, and superlative degree. तो किसी भी adjective को हम तीन डिग्रियों में यूज करते हैं। ठीक है, तीन डिग्रियों में करते हैं, पॉजिटिव, कंपेरेटिव, कंपैरेटिव एंड तीसरी है हमारी सुपरलेटिव। तो ये तीन डिग्री के बारे में हम पढ़ने वाले हैं कि पॉजिटिव क्या होती है, कंपैरेटिव क्या होती है और सुपरलेटिव क्या होती है। तो सबसे पहले देख लेते हैं हम पॉजिटिव डिग्री। पॉजिटिव डिग्री के बारे में हम पढ़ लेते हैं when an adjective. तो यहाँ पे देखो व्हेन, जब एक adjective is in its simple form, जब कोई adjective अपनी सिंपल फॉर्म में होता है तो तब हम उसको बोलते हैं कि वो अपनी पॉजिटिव डिग्री में है। यानी कि सिर्फ सिंपल एक ही पर्सन के बारे में बात करता है, किसी से कंपैरिजन नहीं करता, किसी दूसरे के साथ उसकी तुलना नहीं करता, सिर्फ एक ही व्यक्ति के बारे में बात होती है यहाँ पे, एक ही वस्तु के बारे में बात होती है यहाँ पे, तब हम बोलते हैं कि वो पॉजिटिव डिग्री है। तो ये बिल्कुल सिंपल सेंटेंस होता है, सिंपल फॉर्म में होता है। जैसे हम देख लेते हैं good, fat, beautiful, good, fat, beautiful, thin, great, small, etcetera. भैया ये सारे, ये सारे हमारे क्या हैं, पॉजिटिव डिग्री में हैं। इनको अब क्या करेंगे हम सेंटेंस के थ्रू समझेंगे, सेंटेंस बना के देखते हैं। जैसे राम इज फैट, कि राम मोटा है, तो सिंपल हमने बात की है, सिंपल फॉर्म में लिखा है फैट को, तो ये हमारी पॉजिटिव डिग्री है। ठीक है, जैसे हमने लिखा सीता इज ब्यूटीफुल, कि सीता सुंदर है, तो ये बिल्कुल सिंपल बात हमने कर दी, उसके बारे में हमने किसी से कंपैरिजन नहीं की, सिर्फ एक ही पर्सन के बारे में बात की है। सबसे पहली बात क्या है कि पॉजिटिव डिग्री में एक ही पर्सन के बारे में बात होती है, उसी की क्वालिटी के बारे में बताया जाता है, उसका किसी से कंपैरिजन नहीं किया जाता। और जब कंपैरिजन करने की बात आती है तो हम उसको बोलते हैं कंपैरेटिव डिग्री। ठीक है, जब हमने कंपैरिजन कर रहे हैं यानी कि दो पर्सन के बीच में या दो थिंग्स के बीच में जब कंपैरिजन हो रहा है तो वो हमारी कंपैरेटिव डिग्री है। तो देख लेते हैं when an adjective is use to compare, क्या किया जाता है, कंपेयर, किसकी कंपेयर को, क्वालिटी ऑफ टू पर्सन, यानी कि दो पर्सन की क्वालिटी को, यानी कि यहाँ पे हम दो लोगों की, दो पर्सन की या फिर दो थिंग्स की क्वालिटी को आपस में टुगेदर, आपस में क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं, तब हम उसको बोलते हैं कंपैरेटिव डिग्री। सिंपल सी लैंग्वेज में अगर बोले कि जब दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं की क्वालिटी के बारे में उनको आपस में कंपैरिजन किया जाए तो हम उसको बोलते हैं कंपैरिजन ऑफ adjective. अब ये क्या होता है कंपैरिजन ऑफ adjective, तो देख लेते हैं कैसे इसको एक सेंटेंस के थ्रू समझ लेते हैं पहले से। जैसे हमने लिखा था राम इज फैट, राम मोटा है, तो वहां पे हमने राम की बात की थी, सिर्फ एक ही पर्सन की बात की थी, राम के बारे में बताया था कि राम मोटा है और उसकी कहीं से कंपेयर, कंपेयर नहीं की थी। अभी यहाँ पे अगर हम लिख दें कि आ, रोहित इज फैटर, than Ram. तो अब हमने कहा, पहले सेंटेंस में हमने बोला राम मोटा है, लेकिन राम से मोटा कौन है यहाँ पे? Rohit. Rohit is fatter than Ram. तो अब हमने देखो रोहित और राम दोनों की क्वालिटी, दोनों कैसे हैं? मोटे, बट दोनों की क्वालिटी को क्या कर दिया? कंपेयर कर दिया। आपकी यहाँ पे हमने कंपेयर कर दिया कि राम तो मोटा है लेकिन रोहित राम से भी मोटा है, रोहित राम से भी मोटा है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं? कंपेयर करते हैं। तो इसमें कैसे वर्ड यूज होते हैं दे, देख लेते हैं हम। यहाँ पे जो वर्ड यूज होते हैं, जैसे जैसे हमारा वर्ड है फैट, ये सिंपल है, और फैट में हमने क्या लगा दिया? ई आर। यहाँ पे कंपेरेटिव बनाने के लिए ई आर का यूज किया जाता है, तो हम उसको बना देंगे फैटर। ठीक है, पॉजिटिव डिग्री को हमने कंपैरेटिव डिग्री में चेंज कर दिया, तो ये हमारा हो गया फैटर। और इसके बाद हमेशा देन का यूज होता है। कंपैरेटिव डिग्री में क्या होता है? देन का यूज। तो हम क्या लिखेंगे? कंपैरेटिव डिग्री प्लस देन। तो यहाँ पे हमेशा देन का यूज होता है। इसकी पहचान है ये कि कंपैरेटिव डिग्री में हमेशा देन का यूज होता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अभी चलते हैं अपनी सुपरलेटिव डिग्री की तरफ। सुपरलेटिव यानी कि बिल्कुल सबसे अलग, सबसे बेस्ट, सुपरलेटिव यानी कि सबसे सुपर है और सबसे ऊपर है। तो ये सुपरलेटिव डिग्री देख लेते हैं हम। When an adjective is used to compare the qualities of three और मोर देन थ्री। तो यहाँ पे कि, आ, कितने पर्सन की क्वालिटी के बीच में कंपेयर हो रही है? थ्री पर्सन या तीन से ज्यादा पर्सन, यानी कि क्लास में सबसे बेस्ट, तीन में सबसे बेस्ट या तीन से ज्यादा में सबसे बेस्ट। तो इसको बोलते हैं हम सुपरलेटिव डिग्री। और इसको ये सबसे ऊपर वाली, सबसे ऊपर की डिग्री होती है, सबसे सुपर डिग्री होती है, ये होती है द बेस्ट, इसको वो कहते हैं द बेस्ट होती है। और देखो इससे पहले हमेशा द का यूज होता है और इसमें ई एस टी लगता है। अगर हमारे पास कोई पॉजिटिव डिग्री है, जैसे हमारे पास है पॉजिटिव डिग्री, हमने ले लिया स्मॉल। अभी मैंने आपको बताया था कि कंपेयर करेंगे दो में, तो हम बनाएंगे कंपैरेटिव। कंपैरेटिव में क्या होगा? स्मॉल में स्मॉलर हो जाएगा। ये भी आगे मैं समझाने वाली हूँ, सिर्फ यहाँ पे एक एग्जाम्पल ही बता रही हूँ अभी छोटा सा। और अगर हम इसको सुपरलेटिव बना दें, सुपरलेटिव यानी कि सबसे बेस्ट कर दें इसको, तो ये हो जाएगा स्मॉलेस्ट। तो इसमें ई एस टी लगता है, इसमें ई एस टी लगता है। तो ये हमारी हो गई सुपरलेटिव डिग्री। अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे? जैसे he is the smallest in the class, कि वो क्लास में सबसे छोटा है, इन द क्लास. तो देखो पूरी क्लास में, पूरी क्लास में सबसे छोटा द स्मॉलेस्ट है वह, तो यानी कि वो सुपरलेटिव डिग्री है, उसके जैसा कोई छोटा नहीं है, उसके जितना कोई छोटा नहीं है, सबसे छोटा है वो क्लास में। तो यहाँ पे क्या हो गया, हमारी सुपरलेटिव डिग्री हो गई। नेक्स्ट देख लेते हैं अभी हम अपना ways to change positive into comparative and superlative degree. अभी पॉजिटिव डिग्री मैंने आपको बताई, कंपैरेटिव मैंने आपको बताई, सुपरलेटिव बताई है, तो तीनों डिग्री बताई मैंने, पॉजिटिव, पॉजिटिव को चेंज करेंगे हम कंपैरेटिव में। अभी हम सीखने वाले हैं ये कि कैसे चेंज करेंगे, और फिर हम उसको चेंज करेंगे सुपरलेटिव में। तो कैसे हम किसी भी पॉजिटिव डिग्री को, कैसे भी हम किसी पॉजिटिव डिग्री को कंपैरेटिव भी बना सकते हैं और हमको सुपरलेटिव भी बना सकते हैं। तो दोनों को हम ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं आपस में। तो इसके कुछ रूल्स होते हैं, तो यहाँ पे हम उन रूल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सिंपल से रूल है, कोई ज़्यादा टफ नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा ध्यान देना है आपको। तो देख लेते हैं रूल नंबर वन। सबसे पहले हम पढ़ेंगे अपने रूल नंबर वन के बारे में। और रूल नंबर वन हमारा क्या है, तो देखेंगे to change an adjective into comparative degree E R is added to the positive degree. यानी कि किसी भी डिग्री को, किसी भी पॉजिटिव डिग्री को अगर हमें कंपैरेटिव बनाना है तो हम उसमें ई आर प्लस कर देंगे। क्या लगा देंगे? ई आर, यानी कि पॉजिटिव प्लस ई आर। तो positive plus E R is equal to comparative, ठीक है, ये हमारी कंपैरेटिव बन जाएगी। अगर हम उसी पॉजिटिव डिग्री में ई एस टी लगा दें, क्या लगा दें, ई एस टी ऐड कर दें, तो वो हमारी सुपरलेटिव बन जाएगी। तो यानी कि पॉजिटिव प्लस ई एस टी, इसमें हम ई एस टी ऐड कर दें तो इक्वल टू सुपरलेटिव, तो ये हमारी बन जाएगी सुपरलेटिव डिग्री। तो देखो सिंपल सा है, क्या करना है, बस हमें ई आर और ई एस टी को प्लस करना है और कुछ नहीं करना ज़्यादा। तो देख लेते हैं कैसे, कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हम वर्ड लेंगे, जैसे हम ले लेंगे ग्रेट। ग्रेट क्या है हमारी पॉजिटिव डिग्री। अभी यहाँ पे ऊपर लिख लेते हैं पहले, जिससे आपको अच्छे से याद रहे कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। ये पॉजिटिव, फिर इसको बनाएंगे हम कंपैरेटिव में, और फिर इसके बाद हम बनाएंगे इसको सुपरलेटिव में, सुपरलेटिव। अब देखो हमने क्या लिया है पॉजिटिव में, हमने लिया ग्रेट। अब हमें क्या करना है, ये वाला रूल देखो, ई आर, ई आर प्लस करके कंपैरेटिव बनानी है। तो हम क्या लिख देंगे, G R E A T E R, greater. तो ये हमारी बन गई कंपैरेटिव। अगर हम इसमें ई एस टी लगा दें ग्रेट में तो ये बन जाएगी सुपरलेटिव। सिंपल सी है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। ई आर और ई एस टी प्लस करना है बस। अभी हम ले लेते हैं जैसे थिन, थिन मतलब पतला, ग्रेट मतलब महान। इसका लिख देती हूँ मैं आपको, ग्रेट मतलब होता है महान और थिन मतलब होता है पतला। तो थिन को हम क्या करेंगे, ई आर लगाएंगे, तो क्या हो जाएगा हमारा थिनर और ये हो जाएगा हमारा थिनेस्ट। अभी हम देख लेते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं बोल्ड। बोल्ड, बोल्ड मान ले होता है बहादुर, कि बहुत बोल्ड है वो, बहादुर है, और इसको हम बनाएंगे बोल्डर और ये हो जाएगा हमारा बोल्डेस्ट। ठीक है, अभी नेक्स्ट देख लेते हैं हम, हम यहाँ पर अपना देख लेते हैं अपना काइंड।
काइंड मतलब होता है दयालु, और काइंडर, और ये हो जाएगा काइंडेस्ट। एक और देख लेते हैं यहाँ पे, एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं हम, जैसे क्लेवर। क्लेवर का मतलब होता है चतुर, और ये हो जाएगा आपका, इसमें ई आर लगाना है तो क्लेवरर और क्लेवरेस्ट। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि हम जो हमारा फर्स्ट रूल है कि ई आर और ई एस टी लगा के हम कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बना सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम रूल नंबर टू की तरफ। अभी देख लेते हैं rule number two. Rule number two है if E is present at the end of the positive degree. अगर हमारे पास कोई पॉजिटिव डिग्री है और उसके लास्ट में ई ऑलरेडी है तो हम ई आर नहीं लगाएंगे, हम क्या लगाएंगे, आर ऐड करेंगे। क्या करने के लिए, कंपैरेटिव डिग्री बनाने के लिए, या फिर एस टी ऐड करेंगे सुपरलेटिव बनाने के लिए। क्यों? क्योंकि ई ऑलरेडी है, ई हमारे पास ऑलरेडी है, तो हम दोबारा ई नहीं लगाएंगे इसमें, यानी ई आर प्लस नहीं करेंगे और ना ही ई एस टी प्लस करेंगे, हम सिर्फ आर और एस टी प्लस करेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास ई ऑलरेडी है। तो अभी हम क्या देखते हैं कि कुछ हम ऐसे वर्ड देख लेते हैं जिससे हमें पता चल जाए। तो पहले हम देखते हैं ब्रेव। अब देखो ब्रेव एक पॉजिटिव डिग्री है और इसमें ई ऑलरेडी दे रखा है, ई है, तो यहाँ पर ई को हम दोबारा नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे, ब्रेवर और ब्रेवेस्ट, क्योंकि ई ऑलरेडी वहां पर प्रेजेंट है। अगर हम देखें फाइन, तो फाइन का हो जाएगा फाइनर और फाइनेस्ट। एक और देख लेते हैं लार्ज, लार्ज का लार्जर और लार्जेस्ट। देख लेते हैं एबल, एबल का एबलर और एबलेस्ट। और एक देख लेते हैं एक और नोबल, नोबलर और हमारा नोबलेस्ट। एक देख लेते हैं, एक और देख लेते हैं वाइट, वाइटर और वाइटेस्ट। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हमने ई है, देखो सब में आप क्या देख रहे हो, सब में हमारे यहाँ पर लास्ट में ई है, तो हमने क्या लगाया, आर और ई एस टी लगाया है बस। तो नेक्स्ट हम चलते हैं अपने रूल नंबर थ्री की तरफ और रूल नंबर थ्री पढ़ लेते हैं भाई, थोड़ा सा इसको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, टफ नहीं है।
इफ द पॉजिटिव डिग्री, अगर कोई पॉजिटिव डिग्री एंड होती है कॉन्सोनेंट पे और उसके पहले एक वोवल आ जाता है, short vowel comes before it, यानी कि कोई भी पॉजिटिव डिग्री है हमारी और वो कॉन्सोनेंट पे एंड हो रही है, कॉन्सोनेंट और वोवल, ये तो आपको पता होंगे कि जो भी हमारे अल्फ़ाबेट होते हैं, अल्फ़ाबेट में हमारे 26 लेटर होते हैं। कितने लेटर होते हैं? 26, ठीक है। अब जो ये 26 लेटर होते हैं इनके अंदर 5 तो वोवल होते हैं, 5 वोवल, और जो बाकी बचे हमारे 21 जो लेटर होते हैं वो होते हैं कॉन्सोनेंट, ठीक है, उनको बोलते हैं कॉन्सोनेंट। तो हमारा जो ये रूल है, रूल नंबर जो 3 है, वो क्या कह रहा है कि अगर कोई पॉजिटिव डिग्री है, जैसे कि हमारे पास पॉजिटिव डिग्री है, एक हमने ले ली रेड, हमने देखा यहाँ पे एक रेड है, मतलब रेड वर्ड लिखा हुआ है यहाँ पे। अब देखो डी क्या है, डी हमारा कॉन्सोनेंट है और डी से पहले ई, ई हमारा वोवल है। अच्छा, ये वोवल 5 होते हैं, कौन से होते हैं? ए, ई, आई, ओ और यू। अब ये तो आपने इनको पहचान लिया है वोवल को, इसके बाद जितने भी बाकी बचे वो सब कॉन्सोनेंट है। अब इनमें से कोई अगर हमारा कॉन्सोनेंट से पहले आ गया, तो देखो ई आ गया है हमारा पहले और यहाँ पे हमारा कॉन्सोनेंट है, तो जो हमारा लास्ट वाला वर्ड होगा ये डबल हो जाएगा, यानी कि जब हम इसको कंपैरेटिव में बनाएंगे तो R E double D, red के बाद फिर ई आर लगेगा, तो ये हो जाएगा रेडर, ठीक है। ऐसे ही हमारा क्या हो जाएगा, डी डबल हो जाएगा सुपरलेटिव में भी, आर ई डबल डी और उसके बाद लगेगा ई एस टी, रेडेस्ट। तो यानी कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे ये लोग कह, मा-, कहने का मतलब ये है यहाँ पर कि जो हमारा पॉजिटिव डिग्री है, पॉजिटिव डिग्री के लास्ट अगर हमारा एंड वर्ड कॉन्सोनेंट से खत्म हो रहा है और उससे पहले जस्ट पहले वोवल आ रहा है, तो जो हमारा कॉन्सोनेंट वर्ड है वो तो डबल हो जाएगा और साथ में उसमें ई आर और ई एस टी लग जाएगा। तो ये आपको अब देख लेते हैं, इसके कुछ वर्ड देख लेते हैं हम यहाँ पे। आ, जैसे हमने देखा बिग, और हम देख लेते हैं हॉट और thin, big hot thin sad, और यहाँ पे आपका आ जाएगा सैड के बाद हम ले लेते हैं यहाँ पे फैट। तो इन सब का हम देख लेते हैं, सॉरी यहाँ लिख लेते हैं इसको फैट। तो यहाँ पे इन सब का देख लेते हैं हम। देखो बिग क्या क्या हो जाएगा, bigger, double G biggest, hot का hotter, double T and hottest, thin का थिनर यानी डबल एन, और ये हो जाएगा थिनेस्ट, सैड का सैडर यानी डबल डी, और ये हो जाएगा सैडेस्ट, और ये आपका लास्ट फैट, फैट का डबल टी फैटर, और ये आपका हो जाएगा फैटेस्ट। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। आ, तो नेक्स्ट चलते हैं अपने रूल नंबर फोर की तरफ। अब रूल नंबर जो फोर है तो उसमें हम क्या पढ़ रहे हैं कि जब एक पॉजिटिव डिग्री, जब कोई भी पॉजिटिव डिग्री तो वो एंड हो रही है वाई पर, किस पर एंड हो रही है, वाई पर, और उससे पहले कॉन्सोनेंट आ रहा है, वोवल नहीं आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे कॉन्सोनेंट आ रहा है जस्ट वाई से पहले, तो वाई जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा आई में, उसके बाद ई आर लगेगा, उसके बाद ई एस टी लगेगा। तो अभी इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेंगे, ऐसे तो नहीं समझ में आएगा। तो देखो हमने क्या लिखा, हैप्पी, यहाँ पे हमने लिखा हैप्पी। अब देखो ये वाई पे एंड हो रहा है, वाई पे एंड हो रहा है, और इससे पहले पी, पी क्या है, कॉन्सोनेंट, तो पी और वाई दोनों ही कॉन्सोनेंट है, लेकिन हमारा जो वर्ड है वो वाई पे एंड है और उससे जस्ट पहले अगर कॉन्सोनेंट है तो ये वाला वाई हट जाएगा, ये रिमूव हो जाएगा और इसकी जगह आई आ जाएगा। तो H A double P, Y की जगह क्या आ जाएगा, आई, और उसके बाद लग जाएगा ई आर, तो हैप्पियर ये हो जाएगा। और सेम ऐसे ही ई एस टी में हो जाएगा, H A double P I E S T, happiest. बस सिंपल सा है, हमें क्या करना है, वाई को हटाना है और उसकी जगह पर आई ई आर और आई ई एस टी लगाना है, ठीक है। तो अब इसमें देख लेते हैं, जैसे हैवी, हैवी का क्या हो जाएगा, हैवियर, वाई हटा के आई लगा दिया और हैवीएस्ट, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम, जैसे मैरी, मैरी का क्या हो जाएगा, मैरियर, आई ई आर और merriest, I E S T. Busy, B U S Y, busy का क्या हो जाएगा, busier, I E R and busiest, I E S T. तो ये आपको समझ में आ गई, तो ये आपको आई थिंक समझ में आ गया होगा। अभी हमारा जो है rule number five, rule number five देख लेते हैं। तो रूल नंबर फाइव में क्या लिखा है कि ये सिंपल है आपका थोड़ा सा, रूल नंबर फाइव देख लेते हैं। Adjectives that are more than two syllables. तो यहाँ पे क्या लिखा है कि अगर adjective में दो सिलेबल है, दो से ज्यादा सिलेबल हैं या दो हैं, तो are change to comparative and superlative by adding more and most. तो हम इसमें क्या करेंगे, या तो मोर लगाएंगे या फिर मोस्ट लगाएंगे। अब हमारा आई ई आर, ओ सॉरी, अब हमारा ई आर और ई एस टी तो लगाना खत्म। अब हम क्या लगा रहे हैं, मोर और मोस्ट लगा रहे हैं। कब, जब हमारा जो adjective है वो टू सिलेबल में हो। अब टू सिलेबल क्या होता है तो देख लेते हैं, जैसे यूजफुल, यूजफुल, अब इसके अंदर क्या है, टू सिलेबल है, जैसे यूज प्लस फुल से बनाए ये, तो अब ये हमारा दो शब्दों में बोलता है, यूजफुल, ये एक शब्द में नहीं बोलता, तो दो शब्द लगते हैं हमें बोलने में इसको। तो ऐसे इसमें हम बोलते हैं टू सिलेबल, यानी कि दो सिलेबल है। एक सिलेबल क्या होता है, जैसे मैंने रेड लिखा तो रेड एक सिलेबल हो गया, थिन लिखा ये एक सिलेबल हो गया, इसको हमें दो टुकड़ों में नहीं बोलना पड़ रहा, इन दोनों वर्ड को हमें दो टुकड़ों में बोलना नहीं पड़ रहा है। जबकि यूजफुल हमें दो टुकड़े लग रहे हैं बोलने में, दो बार बोलना पड़ रहा है। एक हमने जैसे लिखा ब्यूटीफुल, या लिखा हमने होप लेस, ठीक है। तो ये वर्ड जिसमें हमारे दो सिलेबल आए, दो सिलेबल आए, तो उनसे पहले कंपैरेटिव बनाने के लिए तो मोर का यूज करेंगे और सुपरलेटिव बनाने के लिए मोस्ट का यूज करेंगे, ठीक है। तो अब जैसे यूजफुल है तो इसका क्या हो जाएगा, मोर यूजफुल और मोस्ट यूजफुल, और यहाँ पे हो जाएगा ब्यूटीफुल का मोर ब्यूटीफुल, या फिर यहाँ हो जाएगा मोस्ट ब्यूटीफुल। होपलेस का हो जाएगा मोर होपलेस और इसका हो जाएगा मोस्ट होपलेस। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। तो उन वर्ड्स को हम देख लेते हैं कि कौन से ऐसे वर्ड हैं जिनसे पहले हम मोर और मोस्ट का यूज करते हैं। तो हमने जैसे देखा कुछ वर्ड जो हमारे खत्म होते हैं फुल पे, फुल, लेस, आईएनजी और ईडी। तो अगर हमारे ये वर्ड इन पे खत्म हो रहे हैं, जैसे यूजफुल, होपलेस, बोरिंग, सरप्राइज्ड, तो इन सबसे पहले भी हमारा मोर और मोस्ट का यूज होगा। इनमें भी हमारा कंपैरेटिव बनाने के लिए मोर और सुपरलेटिव बनाने के लिए मोस्ट का यूज होगा। या फिर कुछ ऐसे और वर्ड होते हैं जैसे मॉडर्न, मॉडर्न हो गया, या फिर हमारा हो गया रिसेंट, आ, या फिर हमारा हो गया फुलिश, फेमस या सर्टेन। और ये कुछ ऐसे वर्ड है, देखो ये जो वर्ड है इनसे पहले भी मोर और मोस्ट का यूज होगा। तो यहाँ पे भी हम क्या देख रहे हैं, मोर और मोस्ट का यूज होगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। एक अभी हम और देख लेते हैं यहाँ पे रूल, मोर और मोस्ट का यूज किसके साथ होता है। तो कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जिसमें ई आर और ई एस टी भी लगा सकते हैं, यानी कि ई आर और ई एस टी भी लगा सकते हैं उन वर्ड्स में, और मोर और मोस्ट भी लगा सकते हैं, उनमें हम दोनों चीज लगा सकते हैं। जैसे हमने लिखा पोलाइट, पोलाइट, अब पोलाइट में हम पोलाइटर भी कर सकते हैं इसको, पोलाइटर और पोलाइटेस्ट, ये भी कर सकते हैं, या फिर हम इसको मोर पोलाइट, मोर पोलाइट और ये मोस्ट है यहाँ पे, मोस्ट पोलाइट, मोस्ट पोलाइट भी कर सकते हैं। ठीक है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो अभी यहाँ पे हम देख लें ऐसे और कुछ भी वर्ड, और भी वर्ड होते हैं ऐसे, जैसे पोलाइट है, पोलाइट के अलावा यहाँ पे कुछ वर्ड और कौन से होते हैं, यहाँ लिख लेते हैं, इधर लिख रही हूँ मैं, इधर की, आ, इधर लेफ्ट साइड में मैं लिख रही हूँ यहाँ पे, जैसे जेंटल, जेंटल में हम क्या करेंगे, जेंटल में हम ई आर और E S T, gentler, gentlest, more gentle और मोस्ट जेंटल। या फिर हमारा होता है यहाँ पे देख लेते हैं नैरो, तो नैरो में नैरोअर, नैरोएस्ट, मोर नैरो और मोस्ट नैरो। ऐसे होता है हमारा क्रूएल, क्रूएल में हम मोर क्रूएल, मोस्ट क्रूएल भी लगा सकते हैं, या क्रूएल में ई आर और ई एस टी भी लगा सकते हैं। कॉमन, कॉमन में भी same, more common, most common, commoner और कॉमनेस्ट। हैंडसम और आपका हो जाएगा प्लीजेंट, स्टूपिड। तो यहाँ पे देखते हैं हम, ये जितने भी वर्ड मैंने लिखे हैं यहाँ पे, जो भी ये मैंने वर्ड लिखे हैं, जितने भी मैंने यहाँ पे वर्ड लिखे हैं, तो हम इसमें ये वाला रूल चलाएंगे। तो ये वाला रूल हमारा, आ, ये वाला जो रूल है हमारा इनके साथ यूज होगा, ये वाला रूल यूज होगा यहाँ पे। तो हम यहाँ क्या करेंगे, ई आर और ई एस टी भी लगा सकते हैं इनमें, और मोर और मोस्ट भी लगा सकते हैं। तो I think आपको ये रूल नंबर फाइव अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अभी हम यहाँ पे देख लेते हैं नेक्स्ट रूल, एक और हमारा रूल है यहाँ पे, एक रूल और हमें यहाँ पे समझना है। तो अभी हमने क्या देखा कि हमने क्या किया कि कुछ वर्ड्स में हम ई आर, ई एस टी और मोर और मोस्ट दोनों लगा सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे वर्ड होते हैं, कुछ ऐसे कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री होती है जो पॉजिटिव डिग्री से नहीं बनती, सेम नहीं बनती। तो some comparative and superlative are not formed from the positive, यानी कि कुछ ऐसी डिग्री होती हैं जो पॉजिटिव से नहीं बनती है, मतलब वो सीधे पॉजिटिव के जैसी नहीं होती, चेंज होती है। तो अब कैसे होती है, जैसे हमने देखा गुड और वेल, अब ये गुड और वेल दोनों हमारे, दोनों का मतलब होता है अच्छा। तो अगर हम इनकी आ, ये लिख लेते हैं यहाँ पे, पहले पॉजिटिव है ये, फिर बनाएंगे हम इनकी कंपैरेटिव, और फिर बनाएंगे हम इसकी सुपरलेटिव। तो अभी देखते हैं कौन कौन सी ऐसी डिग्री है जो अलग होती है, बिल्कुल कंपैरेटिव, उनका पॉजिटिव अलग होती है, कंपैरेटिव अलग होती है और सुपरलेटिव अलग होती है। तो गुड वेल, गुड वेल का जो कंपैरेटिव होगा वो होगा बेटर, क्या होगा? बेटर, और इनका सुपरलेटिव होगा बेस्ट। ठीक है, दूसरा अगर हम देखें बैड, बैड है यहाँ पे इविल या फिर इल, इन तीनों का सेम ही बनता है। यहाँ पे आता है वर्स और वर्स्ट। ठीक है, आ, इसका मतलब होता है बुरा और गुड मतलब अच्छा। आ, बेटर माने गुड से अच्छा है, बेस्ट से कम अच्छा है, और वर्स मतलब बैड से ज़्यादा बुरा है और वर्स्ट से कम बुरा है। तो ये हो गया आपका। और इसके बाद हम देख लेते हैं जैसे लिटिल, लिटिल की जो कंपैरेटिव होगी वो होगी लेस, लेस भी हो सकती है और लेसर भी हम इसको लिख सकते हैं। और जो इसकी सुपरलेटिव होगी वो होगी लीस्ट। ठीक है, नेक्स्ट हम चलते हैं मैनी। मैनी मतलब होता है बहुत से, और मैनी का होता है मोर, और इसकी जो सुपरलेटिव होती है वो होती है मोस्ट। उसके बाद मैनी का आगे मच, मच की भी मोर होती है और मोस्ट होती है। अब दोनों में क्या फर्क है, जो ये मैनी है, मैनी वो नंबर के लिए होता है और जो मच है वो क्वांटिटी के लिए होता है, क्वांटिटी के लिए होता है। ठीक है, अभी यहाँ पे देख लेते हैं जैसे ओल्ड, ओल्ड का क्या बनेगा? ओल्डर, और इसका एल्डर भी बन सकता है, एल्डर। ऐसी ओल्डेस्ट और एल्डेस्ट। ठीक है, और देख लेते हैं एक हम फार, फार का होता है फार्दर और फारदेस्ट। फोर, फोर का होता है फर्दर और फर्देस्ट। अभी ये आपको समझ में आ गया होगा। तो कुछ ऐसी डिग्री होती है जिनका कंपैरेटिव और सुपरलेटिव अलग होता है। और एक बात और हम देख लेते हैं यहाँ पे कि जो कंपैरेटिव डिग्री होती है, जो कंपैरेटिव डिग्री होती है उसके जस्ट बाद हमेशा, कंपैरेटिव डिग्री के बाद हमेशा देन का यूज होता है। किसका यूज होता है? देन, क्योंकि यहाँ पे दो में कंपैरिजन है तो इसके साथ देन का यूज होगा। जैसे better than, worse than, lesser than, more than, older than, further than, तो यहाँ पे देन का यूज होता है। और सुपरलेटिव में, सुपरलेटिव में दा का यूज होगा सुपरलेटिव डिग्री से पहले, प्लस सुपरलेटिव तो इनमें इससे पहले दा का यूज होता है, जैसे the best, the worst, the least, the most. यहाँ पे हमेशा आपको जो पहचान होगी इसकी यही पहचान होगी कि इससे पहले स-, अ, जितनी भी सुपरलेटिव डिग्री है इनसे पहले दा का यूज होता है, और कंपैरेटिव में देन का यूज होता है, बट बाद में बेटर देन, वर्स देन। तो यहाँ पे आप देखो लेसर देन, यहाँ पे देखो आप सब में देन का यूज होगा, कहीं पर भी आप देखना देन का यूज होगा, क्यों? क्योंकि दो में कंपैरिजन हो रही है और वहां पे द बेस्ट है तो इसलिए दा का यूज हो रहा है सुपरलेटिव में। तो आई थिंक आपको ये समझ में आ गई होगी। तो नेक्स्ट देख लेते हैं अपना some correct uses of adjective, यानी कि हम कुछ ऐसे यूजेस देखेंगे, करेक्ट यूजेस देखेंगे adjective के, कि उनको कहाँ कहाँ पर हम यूज करते हैं। तो सबसे पहला हमारा जो रूल है रूल नंबर वन, तो उसके देख लेते हैं कि रूल नंबर वन में क्या लिखा है। रूल वन, आ, रूल नंबर वन में लिखा है कि जो पॉजिटिव डिग्री है किसी भी adjective की, तो adjective की पॉजिटिव डिग्री मैंने आप, आपको बताया था कि सिंपल वर्ड होते हैं, जैसे कि fat, thin, strong, beautiful, intelligent etcetera. तो ये सब हमारी पॉजिटिव डिग्री होती है। तो कभी-कभी हमें सेंटेंस में एज एज इसके बीच में एक फिल इन द ब्लैंक्स मिल जाता है और वहाँ पे देख बताना पड़ता है कि कौन सी डिग्री को हमें फिल करना है, या फिर सो और एज के बीच में हमें किस डिग्री को फिल करना है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जहाँ पर भी आपको एज एज या सो एज दिखाई दे तो वहाँ पर हमारी पॉजिटिव डिग्री आती है। कौन सी डिग्री आती है? पॉजिटिव डिग्री आती है। ठीक है, तो इन दोनों में अब डिफरेंस क्या है कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है। यहाँ पे हमने लिख दिया कि भाई पॉजिटिव डिग्री आती है, ठीक है, दोनों में हम पॉजिटिव डिग्री का यूज करते हैं, बट एज एज और सो एज दोनों में क्या डिफरेंस है ये देख लेते हैं। अब जो एज एज है वो हमें आ, किसी भी दो व्यक्तियों की सिमिलैरिटी के बारे में बताता है। किसी के बारे में बताता है सिमिलैरिटी, कि वो दोनों सिमिलर है, या फिर हम इसको बोल सकते हैं लाइकलीनेस के बारे में बताता है। और जो सो और एज है वो हमें डिसिमिलैरिटी के बारे में बताता है, कि यानी कि दोनों जो व्यक्ति हैं वो सिमिलर नहीं है, यानी कि उनमें थोड़ा सा चेंज है, सिमिलर नहीं है, आ, उनके क्या है, अनलाइकलीनेस है, अनलाइकली नेस के बारे में बताता है। ठीक है, पहला तो हमने ये देख लिया। अब ये क्या देखते हैं कि जो एज एज है वो पॉजिटिव सेंस को दिखाता है, यानी कि पॉजिटिव सेंटेंस में इसका यूज होता है, पॉजिटिव सेंस को दिखाता है। और जो सो और एज है वो हमारा नेगेटिव है, नेगेटिव टेंस में उसका यूज किया जाता है, नेगेटिव सेंटेंस में, सॉरी, इसको पॉजिटिव सेंटेंस में यूज करते हैं और इसको नेगेटिव सेंटेंस में यूज करते हैं। तो यहाँ पे अब जो हमने दो चीज़ें देखी हैं एज एज और सो एज के बारे में, हाँ, तो इसको यहाँ पे एक एग्जाम्पल के थ्रू देख लेते हैं, तो हमें अच्छे से क्लियरली समझ में आ जाएगा कि भाई हम एज एज में सिमिलैरिटी की क्या बात कर रहे हैं और डिसिमिलैरिटी की क्या बात कर रहे हैं। तो देख लेते हैं यहाँ पे, he is, he is as intelligent as his brother. तो यहाँ पे देखो एक सेंटेंस जो हमने लिखा है कि he is as intelligent as his brother, कि वह इतना ही इंटेलिजेंट है जितना कि उसका भाई। तो यहाँ पे देखो हमने क्या किया है, ही और उसमें और उसके भाई दोनों में क्या बताइए, सिमिलैरिटी बताइए कि वो इतना ही इंटेलिजेंट है जितना कि उसका भाई, यानी कि बिल्कुल किसके जैसा है, अपने भाई के जैसा है। तो ये हमारा क्या हो गया, पॉजिटिव सेंटेंस है, ठीक है, ये पॉजिटिव सेंटेंस है। तो यहाँ पे हमने किसका यूज किया है, एज, और एज के बीच में हमने पॉजिटिव डिग्री को रखा है, ठीक है। अगर हम इसी सेंटेंस को नेगेटिव में लिखते हैं तो जैसे he is not so intelligent, तो हम एज इंटेलिजेंट का यूज नहीं करेंगे, हम करेंगे so intelligent. He is not so intelligent as his brother, कि वह इतना इंटेलिजेंट नहीं है जितना कि उसका भाई। तो यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, इसमें हमें दिख रहा है डिसिमिलैरिटी, यानी कि अंतर दिख रहा है कि वो दोनों भाइयों में अंतर है, दोनों भाइयों में डिफरेंस है। तो यहाँ पे अनलाइकलीनेस दिख रही है हमें कि वह इतना इंटेलिजेंट नहीं है जितना कि उसका भाई है। तो और हम क्या देख रहे हैं कि नेगेटिव सेंटेंस है, क्या सेंटेंस है, नेगेटिव। तो नेगेटिव सेंटेंस में तो हम सो का यूज करेंगे और पॉजिटिव सेंटेंस में हम एज का यूज करेंगे, ठीक है। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है, तो ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक, एक सेंटेंस और देख लेते हैं, यहाँ पे एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। This shirt is as good as mine, कि यह शर्ट इतनी ही अच्छी है जितनी कि मेरी। तो यहाँ पे देखो हमने क्या बताया है कि इस शर्ट को, आ, मतलब मेरी शर्ट से जो ये वाली शर्ट है वो इतनी ही अच्छी है जितनी कि मेरी। तो अगर हम इसको नेगेटिव में करें तो क्या हो जाएगा, दिस शर्ट इज नॉट, कि यह शर्ट इतनी अच्छी नहीं है, इज नॉट सो गुड, कितनी अच्छी नहीं है जितनी एज माइन, कि जितनी की मेरी। तो आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा कि एज एज और सो एज में क्या डिफरेंस होता है। नेक्स्ट चलते हैं रूल नंबर टू की तरफ। आ, तो यहाँ पे हम देख लेते हैं रूल नंबर टू। तो रूल नंबर टू में क्या लिखा है कि व्हेन, जब, वन इज चूजन, कि जब एक को चुना जाता है, एक को चूज किया जाता है, तो आउट ऑफ टू, दो में से, जब दो में से हम एक को चूज करते हैं तो we use a comparative degree, तो हम कंपैरेटिव डिग्री का यूज करते हैं, ठीक है। और उससे पहले हम क्या लगाएंगे, दा, और उसके बाद में हम लगाएंगे ऑफ। तो यहाँ पे एक सेंटेंस के थ्रू इस लाइन को हम समझेंगे यहाँ पे, क्योंकि अभी क्लियरली आपको समझ में नहीं आया होगा कि इस लाइन का क्या मतलब है, लेकिन जब हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू पढ़ेंगे तो ये हमें अच्छे से क्लियर हो जाएगी। तो जैसे हम लिखेंगे he is the best of two brothers, ठीक है, he is the best of two brother, कि वह अपने, सॉरी, वह दोनों भाइयों में अच्छा है, यानी कि दो भाई है उनमें से वह अच्छा है। तो दो भाई में से एक को चुना है हमने, तो दोनों में से किसको चुना है, उसको, कि वह अपने दोनों, वह दोनों भाइयों में से बेस्ट है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, he is the best of the two brother. तो हमने यहाँ पे किसका यूज किया है, द बेस्ट, यानी कि सुपरलेटिव डिग्री का यूज किया है। जबकि अकॉर्डिंग टू रूल क्या लिखा है, देखो रूल में क्या लिखा है कि जब हम दो में से एक को चूज करते हैं तो हम कंपैरेटिव डिग्री का यूज करते हैं, कंपैरेटिव का। यहाँ पे हम सुपरलेटिव डिग्री का यूज नहीं करेंगे, ये हमारा गलत होगा सेंटेंस। यहाँ पे हम किसका यूज करेंगे, कंपैरेटिव डिग्री का। कब, जब दो चीजें हैं हमारे पास, दो पर्सन है हमारे पास और उनमें से हम एक को चुन ले, यानी कि एक को चूज कर ले, जैसे दो भाइयों में से हमने उसको चुना कि वो बेस्ट है, तो हम यहाँ पे सुपरलेटिव डिग्री यूज नहीं करेंगे, जबकि हमने बताया था कि दा के बाद हमेशा सुपरलेटिव डिग्री आती है, बट इस कंडीशन में नहीं आएगी। तो इस कंडीशन में क्या होगा, ही इज द बेस्ट की जगह हम किसका यूज करेंगे, बेटर का। He is the better of two brother, कि वे दोनों भाइयों में सबसे अच्छा है। क्या है, वे दोनों भाइयों में बेटर है, ठीक है। आ, जैसे बेस्ट तो हो गया कि बहुत सारे में से चूज करना, बेस्ट को हम चूज करते हैं ज़्यादा में से, बट यहाँ दो की बात हो रही है तो हम बेटर का यूज करेंगे कि ही इज द बेटर, यानी कि दोनों भाइयों में वह ठीक है, वह अच्छा है। अभी एक और देख लेते हैं, जैसे हम यहाँ पे विच इज द चीपेस्ट, कि कौन सा सबसे चीप है, तो यहाँ पे लिख लेंगे सिल्वर या फिर गोल्ड। तो हमने क्या पढ़ा सेंटेंस में, तो विच इज द चीपेस्ट, कि कौन सा सबसे ची, चीप है, सिल्वर या गोल्ड। तो देखो बात हो रही है दो की, सिल्वर और गोल्ड दो ही मेटल है यहाँ पे, और उसमें से हम पूछ रहे हैं कि कौन सा चीप है। तो चीपेस्ट तो हमारा देखो सुपरलेटिव डिग्री है, जो कि हम यूज करते हैं दो से ज़्यादा के साथ में, और यहाँ पे हम किस में से चूज कर रहे हैं, दो में से चूज कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे चीपेस्ट का यूज नहीं करेंगे। यहाँ पे हम चीपेस्ट का यूज करना हमारा गलत होगा, रॉन्ग होगा। यहाँ पे हम करेंगे चीप का यूज, चीपर का यूज, यहाँ पे हम करेंगे चीपर। तो विच इज द चीपर, कौन सी चीप है, यानी सिल्वर या गोल्ड में से कौन सी चीपर है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि जब हम दो में से चूज करेंगे तो अगर वहाँ पे दा भी गिवन है तो हम किसका यूज करेंगे, कंपैरेटिव डिग्री का, और उसके बाद हम ऑफ का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे हमने सेंटेंस नंबर वन में देखा कि हमने आ, इसके बाद किसका यूज किया है, ऑफ, बाद में ऑफ का करेंगे और उससे पहले दा का करेंगे कंपैरेटिव डिग्री से पहले। तो ये रूल नंबर सेकंड आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो अभी देख लेते हैं rule number third. Rule number third पढ़ लेते हैं यहाँ पे। देखो, when two qualities of a noun और a pronoun are compared with each other. तो यहाँ पे देखो, जब किसी एक नाउन हमें गिवन है या फिर एक प्रोनाउन गिवन है, सेंटेंस में या तो हमें नाउन गिवन है या फिर प्रोनाउन गिवन है और उन एक किसी नाउन की दो क्वालिटी के बारे में बात की गई है या किसी प्रोनाउन की दो क्वालिटीज़ के बारे में बात की गई है और उनको एक दूसरे से कंपेयर किया गया है। सबसे पहले तो दो क्वालिटीज़ दी गई हैं वहाँ पे और उसको कंपेयर किया गया है विद ईच अदर, यानी कि एक दूसरे से कंपेयर किया गया है। तो हम किसका यूज़ करेंगे, देखो मोर प्लस पॉजिटिव डिग्री का। किसका यूज़ करेंगे, मोर प्लस पॉजिटिव डिग्री। जबकि अभी हमने क्या पढ़ा था, मोर प्लस पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। किसकी बजाय, इंस्टेड ऑफ कंपैरेटिव डिग्री। यानी कि अभी तो हमने क्या पढ़ा रूल नंबर टू में कि अगर दो चीज़ें हमारे पास गिवन है, दोनों में से हमें एक को चूज करना है तो हम कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। अब लेकिन रूल नंबर थर्ड क्या कह रहा है कि कोई ना, किसी भी नाउन की दो क्वालिटी के बारे में अगर हमें बताया गया है और उन दोनों क्वालिटी को आपस में ही कंपेयर किया गया है तो हम कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ नहीं करेंगे, हम यूज़ करेंगे पॉजिटिव डिग्री का। और उससे पहले क्या आ जाएगा, उससे पहले मोर का यूज़ होगा। तो ऐसे थोड़ा सा समझने में दिक्कत हो रही है तो हम इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पे समझते हैं। तो देखो हमने लिखा Ram is more stronger than intelligent. तो ये जो सेंटेंस है इसमें हमने राम, राम हमारा क्या है, नाउन, और नाउन इसकी दो क्वालिटी बताई है कि वो स्ट्रोंग भी है और इंटेलिजेंट भी है। बट इसने क्या, क्या कहा कि इंटेलिजेंट से ज़्यादा स्ट्रोंग है, इंटेलिजेंट थोड़ा कम है और स्ट्रोंग ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखो दो क्वालिटीज़, यानी कि स्ट्रोंग एक क्वालिटी है और इंटेलिजेंट एक क्वालिटी है, तो इन दोनों क्वालिटी के बीच में कंपैरिजन है। ठीक है, राम की किसी दूसरे पर्सन से कंपैरिजन नहीं है यहाँ पे, राम की हमने किसी दूसरे पर्सन से कंपैरिजन नहीं की यहाँ पे, हमने क्या किया है, राम की ही, राम की ही क्वालिटी है ये, राम के ही गुण है, राम के ही गुणों को आपस में कंपेयर किया है। तो जब हम नाउन के गुणों को आपस में कंपेयर करते हैं, उसकी क्वालिटी को आपस में ही कंपेयर करते हैं, तब यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ नहीं होता है। तब यहाँ पे क्या होगा, इस सेंटेंस, ये सेंटेंस हमारा गलत है, यहाँ पे हम लिखेंगे राम इज मोर स्ट्रोंग, यहाँ पे हम पॉजिटिव डिग्री का यूज करेंगे, मोर स्ट्रोंग देन इंटेलिजेंट, यानी कि राम इंटेलिजेंट से ज़्यादा स्ट्रोंग है। ठीक है, समझदार होने से ज़्यादा वो क्या है, स्ट्रोंग ज़्यादा है और समझदार थोड़ा कम है। तो यहाँ पे स्ट्रोंगर का यूज करना गलत होगा। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। She is, she is more clever, than intelligent. तो सेम थिंग यहाँ पर भी यही है। अभी हमने क्या किया, यहाँ पे हमने क्लेवरर नहीं लगाया, देखो यहाँ पे हमने क्लेवर का यूज किया है। हमने किसका यूज किया है, पॉजिटिव डिग्री का, पॉजिटिव डिग्री का। और पॉजिटिव से पहले किसका यूज किया है, मोर का। देखो पॉजिटिव प्लस मोर, ऊपर क्या लिखा है यहाँ पे देखो, मोर प्लस पॉजिटिव डिग्री का यूज करेंगे और फिर उसके बाद देन का यूज करेंगे। तो आई थिंक आपको रूल नंबर थर्ड अच्छे से क्लियर हो गया होगा। एक बार और समझा देती हूँ मैं कि किसी भी नाउन या किसी भी प्रोनाउन, देखो नीचे हमने प्रोनाउन का सेंटेंस लिया है और ऊपर हमने राम का लिया है, यानी कि नाउन का लिया है। तो किसी भी नाउन या प्रोनाउन की जब दो क्वालिटीज को आपस में कंपेयर करते हैं तो उस जगह पर कंपैरेटिव डिग्री का यूज नहीं करते, बल्कि पॉजिटिव डिग्री का यूज करते हैं और उससे पहले मोर लगा देते हैं और उसके बाद देन का यूज करते हैं। तो I think rule number third clear हो गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं रूल नंबर फोर की तरफ। तो इसको अच्छे से समझ लेते हैं रूल नंबर फोर को। If one is compared with all the other of the same variety, तो अभी यहाँ पे देखो सेंटेंस क्या है कि अगर एक चीज को कंपेयर किया जाता है उसके ही जैसी दूसरी चीजों से, एक चीज को कंपेयर किया जाता है उसके ही जैसी दूसरी चीजों से, तो हम एनी अदर का यूज करेंगे। ठीक है, एनी अदर का यूज करेंगे टू एक्सक्लूड द फॉर्मर, यानी कि पहले वाली को एक्सक्लूड करने के लिए, पहले वाली को कंपेयर करने के लिए दूसरी वाली चीजों से, तो हम क्या यूज करेंगे, एनी अदर का। ये देखो एनी अदर का यूज करेंगे। ठीक है, कब, जब एक चीज अपनी ही दूसरी, अपनी ही वैरायटी की दूसरी चीजों से उसका कंपैरिजन किया जाए। तो एक सेंटेंस के थ्रू इसको समझेंगे, बिना सेंटेंस के, बिना एग्जाम्पल के क्लियर नहीं होने वाला माइंड में। इसको एक सेंटेंस के थ्रू समझ लेते हैं। जैसे gold, gold is a metal, gold एक मेटल है, तो gold is more precious than any other. हमने क्या यूज किया है, एनी अदर मेटल्स। तो हमने देखो सेंटेंस में क्या देखा है कि गोल्ड, गोल्ड एक मेटल है और उसको क्या बोला है कि वो दूसरी सारी मेटल से, एनी अदर मेटल्स की जो दूसरी मेटल है उनसे ज़्यादा प्रीशियस है। ठीक है, दूसरी जो मेटल है, तो गोल्ड भी एक मेटल है और हम उसको कंपैरिजन कर रहे हैं सेम वैरायटी से, यानी मेटल से ही कंपेयर कर रहे हैं। तो हमने यहाँ पे क्या लिखा कि वो मोर प्रीशियस है देन किससे, एनी अदर, तो हम एनी अदर का यूज करेंगे। इस मेटल वर्ड से पहले हम किसका यूज करेंगे, एनी अदर का। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं यहाँ पे हम, एक और देख लेते हैं, जैसे Ram is wiser than any other student, students. तो यहाँ पे हमने क्या देखा है, राम बुद्धिमान है, राम वाइजर है दूसरे विद्यार्थियों से। कैसे? दूसरे विद्यार्थियों से। तो राम भी एक स्टूडेंट है, राम क्या है, वो भी एक स्टूडेंट है, और हमने किससे कंपैरिजन किया है, दूसरे स्टूडेंट से। तो राम को हमने कंपेयर किया है उसके ही जैसी सेम वैरायटी से, यानी कि उसके ही जैसे दूसरे लोगों से, कि राम दूसरे स्टूडेंट से ज़्यादा वाइजर है। तो हम जब वन चीज़ को यानी एक चीज़ को कंपेयर करते हैं उसके ही जैसी सेम वैरायटी की दूसरी चीज़ों से, तो उसको एक्सक्लूड करने के लिए, पहले वाली से उसको बाहर निकालने के लिए, उन चीज़ों से उसको बाहर निकालने के लिए, तो हम एनी अदर का यूज़ करते हैं। तो आई थिंक आपको ये रूल नंबर फाइव, सॉरी, आपको ये रूल नंबर फोर अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो अब चलते हैं अपने रूल नंबर फाइव की तरफ। रूल नंबर फाइव थोड़ा आसान है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है ज़्यादा। तो देख लेते हैं एडजेक्टिव्स यानी कि विशेषण, दैट एंड जिनका अंत होता है, जिनका एंड होता है, यानी कि कोई भी adjective और ख़त्म हो रहा है आई ओ आर पर, तो उसको उसके बाद हम टू लगाएंगे, नोट देन, देन का यूज़ नहीं करेंगे हम, देन का यूज़ नहीं करेंगे, हम टू का यूज़ करेंगे। तो अभी वो कौन से वर्ड होते हैं जिनके लास्ट में आई ओ आर होता है, जैसे कि होता है सुपीरियर। पहले वर्ड देख लेते हैं हम, superior, junior, senior, prior, etcetera. तो ऐसे काफ़ी सारे वर्ड होते हैं जिनके लास्ट में क्या आता है, आई ओ आर। ये आप देख सकते हैं I O R, I O R and I O R. तो यहाँ पे हमने जो वर्ड लिखे हैं उन सब के बीच में आई ओ आर है, और ऐसे और भी बहुत सारे वर्ड होते हैं जिनके लास्ट में आई ओ आर आता है। तो अब हम देख रहे हैं कि ये थोड़े थोड़े हमें कंपैरेटिव डिग्री जैसे लग रहे हैं, तो superior than, junior than, senior than हम यूज करेंगे, बट नहीं, अगर हम सुपीरियर देन, जूनियर देन ऐसे यूज करेंगे तो वो रॉन्ग होगा। हम करेंगे superior to, junior to, senior to, तो इसके बाद हम टू वर्ड लगाएंगे, ठीक है, टू का यूज करेंगे। जैसे अभी मैं आपको बता देती हूँ, ही इज सुपीरियर, अब यहाँ पे मैंने लिख दिया मी, सुपीरियर मी, और यहाँ पे मेरे पास फिलअप है, तो ही इज सुपीरियर और यहाँ पे हमें दे रखा है टू या देन। तो इनमें से हम किसका यूज करेंगे? मोस्टली हम क्या करते हैं, ही सुपीरियर देन मी, कि वह मुझसे ज़्यादा सुपीरियर है, बट देन का यूज करना यहाँ पे रॉन्ग होगा, हम यूज करेंगे टू का, क्योंकि हमारा रूल क्या कहता है कि आई ओ आर से एंड होने वाले एडजेक्टिव्स में हम टू का यूज करते हैं, नोट देन, देन का नहीं। तो यहाँ आएगा he is superior to me. या फिर हम एक और देख लेते हैं, जैसे I am senior, कि मैं सीनियर हूँ टू हर, उससे। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। रूल नंबर फाइव तो इजी था, ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं रूल नंबर सिक्स की तरफ। अभी जो रूल नंबर सिक्स है वो भी थोड़ा आसान ही है।
तो देखो कुछ adjective, कुछ adjective ऐसे होते हैं जैसे कि इंटीरियर है, एम्प्टी है, ट्रायंगुलर है, etcetera are not used in comparative और सुपरलेटिव। यानी कि कुछ adjective ऐसे होते हैं जिनकी हम कंपैरेटिव और सुपरलेटिव में जिनको यूज नहीं करते, यानी कि उनकी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव बनती ही नहीं है उनकी, ठीक है, क्या नहीं होती वो कंपैरेटिव और सुपरलेटिव में यूज ही नहीं होते। तो इंटीरियर, एम्प्टी और ट्रायंगुलर, इनके अलावा भी बहुत सारे adjective होते हैं। तो कुछ और लिख लेते हैं यहाँ पर जिससे कि थोड़े से आपको समझ में आ जाए। Exterior, circular, extreme, entire, eternal, everlasting, square, round और आपका आइडियल और फ्लैट एक्सेट्रा। तो यहाँ पे मैंने कुछ और लिख दिए हैं जैसे exterior, circular, extreme, entire, eternal, everlasting, square, round, ideal, flat. तो ये मैंने यहाँ पे कुछ और लिख दिए हैं। आ, ये इस तरह के जितने भी adjective होंगे उनको हम ना तो कंपैरेटिव में यूज़ करेंगे और ना ही हम सुपरलेटिव में, सॉरी, उनको ना तो हम कंपैरेटिव में यूज़ करेंगे, उनको ना तो हम कंपैरेटिव में यूज़ करेंगे और ना ही उनको सुपरलेटिव में करेंगे। और इनके साथ जितने भी मैंने यहाँ पे वर्ड लिखे हैं इनके साथ वेरी या फिर कोई आ, और एडवर्ब का यूज़ भी नहीं करते, ठीक है। ना तो इनके साथ वेरी लगाते हैं और ना ही इनके साथ कोई एडवर्ब लगाते हैं। जैसे वेरी एक्सटीरियर, वेरी सर्कुलर, तो इनके साथ इसका भी यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। वेरी और एडवर्ब का भी यूज़ इनके साथ नहीं करते हैं। तो जैसे हम देख लेते हैं कि एग्जाम्पल यहाँ पे गुड डीड्स आर एवरलास्टिंग, कि जो अच्छे काम होते हैं वो अंत तक टिके रहते हैं, ठीक है। तो देखो एवरलास्टिंग एक सिंपल वर्ड हमने इसको पॉजिटिव डिग्री में किया है। तो ये जितने भी हमें यहाँ पे वर्ड दिख रहे हैं वो सब पॉजिटिव डिग्री में होते हैं, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव में नहीं होते हैं। तो नेक्स्ट चलते हैं रूल नंबर सेवन की तरफ। अब रूल नंबर सेवन क्या है, देखो क्या लिखा है, सम एडजेक्टिव्स, यानी कि कुछ adjectives are used only positive and superlative, यानी कि कुछ adjective ऐसे होते हैं जिनको सिर्फ हम पॉजिटिव और सुपरलेटिव में यूज करते हैं, उनको हम कंपैरेटिव में यूज नहीं करते। सिर्फ किस में करेंगे, पॉजिटिव में और सुपरलेटिव में। तो ये तो सिंपल ही है, अभी देख लेते हैं कौन कौन से हैं वो। जैसे कि हमने सिक्स में देखा कि कौन कौन से वर्ड थे, तो यहाँ पे भी हम देख लेते हैं किस तरह के होते हैं वो। तो देखो ये पॉजिटिव लिख लेते हैं इधर और इधर लिख लेते हैं हम सुपरलेटिव, जिससे कि क्लियर हो जाए, अच्छे से समझ में आ जाए आपको।
तो पहला हम ले लेते हैं टॉप। जो टॉप वर्ड है उसको हम कंपैरेटिव में नहीं बनाएंगे, ठीक है, टॉपर ये नहीं करेंगे, टॉप का हम बनाएंगे सिर्फ सुपरलेटिव में और वो बनेगा हमारा टॉप मोस्ट, ठीक है, टॉप का बनेगा हमारा टॉप मोस्ट। अगर हम देखें नर्दन, तो ये हो जाएगा हमारा नर्दन का नर्दन मोस्ट, नर्दन मोस्ट। अगर हम देखते हैं यहाँ पे सदर्न, तो सदर्न का हो जाएगा हमारा सदर्न मोस्ट, सदर्न मोस्ट, ठीक है। अगर हम देखते हैं नेक्स्ट हमारा ईस्टर्न, तो ईस्टर्न का हो जाएगा ईस्टर्न मोस्ट। एंड लास्ट है हमारा वेस्टर्न, और वेस्टर्न का हो जाएगा वेस्टर्न मोस्ट। तो ये कुछ हमारे यहाँ पर ऐसे adjective हैं जो कि सिर्फ पॉजिटिव में और सिर्फ सुपरलेटिव में ही बनते हैं, कंपैरेटिव में इनका यूज़ नहीं होता है, ठीक है। I think आपको ये समझ में आ गए होंगे कि कौन-कौन से हमारे adjective हैं ऐसे जो सिर्फ पॉजिटिव और सुपरलेटिव में डिग्री में ही इनको यूज़ करते हैं। नेक्स्ट चलते हैं रूल नंबर एट हमारा। रूल नंबर एट भी बहुत आसान है। देखो adjective जो है हमारा प्रीफरेबल, प्रीफरेबल, प्रीफरेबल जो adjective है वो सिर्फ कंपैरेटिव डिग्री में यूज़ होता है, ठीक है। और जब उसको कंपैरेटिव डिग्री में यूज़ करते हैं तो वो किससे फॉलो होगा, टू से, not then, या देन या मोर से नहीं होगा, सिर्फ वो टू से फॉलो होगा, ठीक है। उसको हम किससे फॉलो करेंगे, टू से ही फॉलो करेंगे। जैसे हम एक देख लेते हैं इसका example, this is preferable to that, कि यह है उससे ज़्यादा प्रीफरेबल है। अब इसके साथ देखो मैंने टू का यूज़ किया है, यहाँ पे हम then का यूज़ नहीं करेंगे, then का यूज़ यहाँ पे रोंग होगा, जबकि हमने लिखा है कि मोर का भी रोंग होगा, बट यहाँ पे हम मोर का कर सकते हैं, ठीक है। नीड नहीं है इसके करने की, मतलब ज़रूरत नहीं है, नीड नहीं है यहाँ पे मोर की, आ, लेकिन अगर हुआ है तो वो भी गलत नहीं है, ठीक है। मोर की नीड तो नहीं है, बस यहाँ पे इतना ही काफ़ी है, this is preferable to that. अगर आप मोर लगा भी रहे हो तो वहाँ पे उसकी नीड, आ, कोई गलत नहीं है, वो लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते, तो ऐसी कोई, आ, गलत नहीं होगा कि आपने लगा दिया तो वो रोंग हो जाएगा, बट वहाँ पे उसको ज़रूरत ही नहीं है। प्रीफरेबल वर्ड अपने आप में ही एक ऐसा वर्ड है कि उसमें मोर लगाने की ज़रूरत है ही नहीं, और लगा भी दिया तो वो भी गलत नहीं है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि जो प्रीफरेबल वर्ड होता है वो सिर्फ उसकी कंपैरेटिव डिग्री में ही यूज़ होता है वो।
और पॉजिटिव और सुपरलेटिव में नहीं होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, if two adjectives are used for a single noun, कि अगर दो adjective, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, दो, टू एडजेक्टिव्स को यूज किया गया है एक सिंगल नाउन या एक सिंगल प्रोनाउन के लिए, एंड दोनों ही adjective हमारे कनेक्टेड हैं बाय अ कंजक्शन। कंजक्शन जैसे एंड हो गया आपका, तो दोनों ही adjective हमारे सेम डिग्री के होंगे, सेम डिग्री के होंगे। अगर दोनों पॉजिटिव हैं तो पॉजिटिव ही होंगे, कंपैरेटिव है तो कंपैरेटिव होंगे, सुपरलेटिव है तो सुपरलेटिव होंगे। एक पॉजिटिव कंपैरेटिव नहीं होगा, एक पॉजिटिव सुपरलेटिव नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों कैसे होंगे, positive positive, comparative comparative, superlative superlative. ठीक है, तो दोनों सेम डिग्री के होंगे, आ, एक अलग डिग्री का और दूसरा अलग डिग्री का नहीं होगा। कब? जब दो adjective हमारे एक सिंगल नाउन के लिए यूज किए जाएं। तो अभी इसको हम क्या समझेंगे, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। जैसे हम देखेंगे Rita is the noblest and wiser of all students. तो यहाँ पे जो हमारा सेंटेंस है उसमें क्या लिखा है कि जो रीता है आ, वो नोबलेस्ट भी है, वाइजर भी है सारे स्टूडेंट्स में। तो यहाँ पे हमने रीता एक नाउन है, इसकी जो हमारे दो adjective, इसके लिए हमने दो adjective का यूज किया है, एक तो नोबल एक वाइज। तो दोनों ही adjective अब हमारे अकॉर्डिंग टू रूल, और देखो इसको हमने किससे जोड़ा है, एंड से। एंड क्या है हमारी कंजक्शन। तो हमने कहा जब दोनों ही कंजक्शन से जुड़े हुए हों तो जो दोनों ही हमारे adjective होंगे वो सेम डिग्री के होंगे। अभी क्या बताया था हमने कि सेम डिग्री के होंगे, जबकि ऊपर वाले सेंटेंस में मैंने क्या लिखा है, एक मैंने नोबलेस्ट लिखा है और एक मैंने वाइजर लिखा है। तो Rita is the noblest and wisest, तो ये हमारा जो वाइजर है ये गलत होगा और इसकी जगह पर हमें क्या लगाना पड़ेगा, वाइजेस्ट। ठीक है, तो क्यों लगाना पड़ेगा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू रूल, रूल क्या कहता है कि दोनों adjective सेम डिग्री के होंगे, तो यहाँ पे हम इसको अलग अलग डिग्री में नहीं लिख सकते हैं। तो I think ये क्लियर हो गया होगा आपको रूल नंबर नाइन। अभी चलते हैं रूल नंबर टेन की तरफ। तो टेंथ वाला जो रूल है उसको देख लेते हैं भाई क्या लिखा है यहाँ पे। इफ द, किसका यूज, दा का use, the is used before an adjective. यदि किसी adjective से पहले हम दा का यूज कर देते हैं तो adjective adjective नहीं रहेगा, क्या हो जाएगा, becomes a plural common noun. तो वो adjective हमारा प्लूरल कॉमन नाउन बन जाएगा। It will hence take a plural verb, और उसके साथ हमें किसका यूज करना पड़ेगा, प्लूरल वर्ब का यूज करना पड़ेगा। यानी कि हमारे पास कोई वर्ड लिखा है दा, साथ में हमारे इसके लिखा है adjective, तो ये हमारा किसके इक्वल होगा, ये हमारा इक्वल होगा प्लूरल कॉमन नाउन के, प्लूरल कॉमन नाउन के इक्वल होगा। यानी कि फिर हम इसको adjective नहीं बोलेंगे, हम इसको दा प्लस adjective को क्या बोल देंगे कि ये भाई प्लूरल कॉमन नाउन है, और इसके साथ हम किसका यूज करेंगे, प्लूरल वर्ब का यूज करेंगे।
प्लूरल वर्ब का यूज़ करेंगे। तो ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपको कि जो दा और adjective अगर दे रखे हैं तो वो adjective नहीं है, वो क्या कहलाएगा, हमारा प्लूरल कॉमन नाउन बन जाएगा और उसके साथ हम प्लूरल वर्ब का यूज़ करेंगे। तो देख लेते हैं एक sentence, the honest are rewarded, rewarded. अभी यहाँ पे देखें द ऑनेस्ट, ऑनेस्ट क्या है हमारा adjective है। अगर हम देखें तो ऑनेस्ट हमारा adjective है, लेकिन इससे पहले मैंने किसका यूज कर दिया, दा का, तो द ऑनेस्ट, तो ये मेरा क्या बन गया, ईमानदार व्यक्ति। द ऑनेस्ट मतलब हो गया यहाँ पे ईमानदार व्यक्ति की बात हो गई कि जो ईमानदार व्यक्ति होते हैं वो कैसे होते हैं, रिवॉर्डेड, यानी कि इनाम के हकदार होते हैं। तो द ऑनेस्ट वर्ड जब हमने इससे पहले दा का यूज कर दिया तो ये हमारा क्या बन गया, प्लूरल कॉमन नाउन बन गया। ठीक है, कॉमन नाउन हो गया कि जो ईमानदार व्यक्ति होते हैं वो कैसे होते हैं, रिवॉर्डेड। तो हमने इससे इसके बाद किसका यूज किया है, प्लूरल नाउन का यूज, सॉरी यहाँ पे हमने प्लूरल वर्ब का यूज किया है। ये जो वर्ब हमारा कैसा है, प्लूरल है। तो अभी आपको ये समझ में आ गया होगा कि कैसे adjective से पहले दा लगाने से क्या चेंज आ गया इसमें, इस सेंटेंस के अंदर क्या चेंज आ गया कि adjective adjective नहीं रहा। अभी हम देख लेते हैं नेक्स्ट, एक और देख लेते हैं इसमें एग्जाम्पल, जो थोड़ी बहुत कमी रह गई वो अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। जैसे द रिच, अब देखो रिच क्या है हमारा adjective है, और उससे पहले हमने अगर दा लगा दिया तो ये adjective नहीं रहा। तो the rich usually exploit the poor. अब यहाँ पे देखो दो दो adjective है हमारे, पुअर और रिच, और इन दोनों से पहले हमने किसका यूज कर दिया, दा का। तो अब दा रिच क्या बन गया, adjective तो रहा नहीं, तो दा रिच हमारा प्लूरल कॉमन नाउन बन गया है। अब प्लूरल कॉमन नाउन बनने की वजह से इसका जो मीनिंग है वो चेंज हो गया और यहाँ पे आ गया अमीर लोग। क्या आ गया, अमीर लोग, यानी कि जो अमीर होते हैं वो यूजुअली एक्सप्लॉइट करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं मतलब कि परेशान करते हैं किनको, द पुअर यानी गरीब लोगों को। तो पुअर का मतलब आ गया यहाँ पे गरीब लोग। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि किसी भी adjective से पहले अगर हम दा का यूज कर देते हैं तो वो क्या बन जाता है, प्लूरल कॉमन नाउन बन जाता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा आ, कि रूल नंबर टेन क्या कह रहा है हमारा। इनके अलावा अब हम एक अलग अलग वर्ड के रूल पढ़ेंगे, यानी कि किसी भी वर्ड को, किसी भी adjective को हम कैसे यूज़ करें। तो देख लेते हैं सबसे पहले कुछ और adjective के बारे में। तो हमारा पहला देख लेते हैं। पहला adjective क्या है कि हमारे कुछ adjective ऐसे होते हैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग होते हैं। तो जैसे यहाँ पे लिखा है पहले adjective में फार्दर, फर्दर और फारदेस्ट। तो देखो ये हमें क्या लग रहे हैं, सेम से लग रहे हैं, फार्दर एंड फर्दर, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं लग रहा, फार्दर फर्दर ये बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं, इनको हम अच्छे से समझ नहीं पाते। तो इनका यूज़ कैसे करना है, क्योंकि फार्दर की जगह पर फर्दर का यूज़ नहीं कर सकते और फर्दर की जगह पर फार्दर का यूज़ नहीं कर सकते। तो अब इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, इनको हम कहाँ कहाँ पर यूज़ करते हैं, तो ये हमें सीखना है। तो देख लेते हैं।
एक वर्ड हमने पढ़ा है जैसे फार, किसी भी वर्ड को, जैसे हमने एक वर्ड पढ़ा है फार, और फार का मतलब होता है दूर, ठीक है, फार का मतलब होता है दूर। अब फार की जो कंपैरेटिव डिग्री होती है वो होती है फार्दर, ठीक है, और जो इसकी सुपरलेटिव डिग्री होती है वो होती है फारदेस्ट। तो अभी देखो ये होता है दूर और फार्दर का मतलब होता है थोड़ी सी दूर, थोड़ी सी दूर, और जो फारदेस्ट होता है उसका मतलब होता है ज़्यादा दूर, यानी कि अधिक दूर या फिर ज़्यादा दूर। तो यहाँ पे हमने डिफरेंस देख लिया कि जो फार है उसका मतलब होता है दूर और फार्दर मतलब थोड़ी सी दूर और फारदेस्ट मतलब ज़्यादा दूर। ये हमारा पॉजिटिव डिग्री है, ये हमारी पॉजिटिव डिग्री, और ये हमारी कंपैरेटिव डिग्री, और ये हमारी सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है। तीनों में फ़र्क अभी अब आपको समझ में आ गया। अब जो फार्दर है हमारा, अभी हम एक एग्जाम्पल पहले देख लेते हैं। अब जो ये वर्ड है हमारा फार, इसको हम डिस्टेंस के लिए यूज़ करते हैं। किसके लिए यूज़ करते हैं? डिस्टेंस के लिए, यानी कि दूरी बताने के लिए। तो यहाँ पे एक सेंटेंस देखेंगे हम यहाँ पे, जैसे the petrol pump is farther from this location. तो यहाँ पे जो मैंने सेंटेंस लिखा है, इस सेंटेंस का मतलब है कि जो पेट्रोल पंप है इज फार्दर, यहाँ से थोड़ी सी दूर है, फ्रॉम द इस लोकेशन से। तो फार्दर वर्ड किसके लिए आया है? थोड़ी सी दूर के लिए। तो फार का मतलब हो गया दूर और फार्दर मतलब हो गया थोड़ी सी दूर, और फारदेस्ट यानी कि ज़्यादा दूर। अगर हम फारदेस्ट का यूज करते हैं तो देखो this is the farthest place from railway station. तो अभी हमने क्या कहा इस सेंटेंस में कि जो ये इस, आ, ये रेलवे स्टेशन से सबसे दूर जगह है, सबसे फारदेस्ट है, this is the farthest place from the railway station. तो अगर हम ज़्यादा दूर की बात करते हैं, हम ज़्यादा दूर की बात करते हैं तो हम लगाएंगे फारदेस्ट, और थोड़ी सी दूर की बात करेंगे तो फार्दर, और फार तो होता है हमारा दूर, मतलब थोड़ा दूर। तो अभी फार्दर तो आपको समझ में आ गया। अब फर्दर से कैसे डिफरेंस है, ये फर्दर का मतलब क्या होता है, क्योंकि मोस्टली क्या करते हैं हम फर्दर को ही फार्दर की जगह पे यूज कर देते हैं, फर्दर का मीनिंग हमें पता नहीं होता है। तो अभी देख लेते हैं फर्दर में और फार्दर में क्या डिफरेंस है। मेन मकसद हमारा क्या था इसको देखने का, हमारा था कि फर्दर और फार्दर में क्या डिफरेंस है। अब एक वर्ड हमने सुना है फोर, क्या सुना है? फोर। फोर का मतलब होता है आगे, ठीक है, इसका मतलब होता है आगे। अब फोर क्या है? पॉजिटिव डिग्री है, और इसकी जो कंपैरेटिव डिग्री होती है वो होती है फर्दर, फर्दर का मतलब क्या हो गया, थोड़ा सा आगे, थोड़ा सा आगे। और जो हो गया इसकी सुपरलेटिव डिग्री क्या होगी, फर्देस्ट। तो फर्देस्ट मतलब हो गया ज्यादा आगे। आगे का मतलब यहाँ डिस्टेंस से नहीं है। अब जो ये वर्ड मैंने आगे लिया है इसका मतलब यहाँ पे डिस्टेंस से नहीं है, इसका मतलब होता है एक्शन से। किससे होता है, एक्शन, कि हम आगे क्या एक्शन करेंगे, फर्दर एक्शन हमारा क्या होगा। तो यहाँ पे दूरी की बात नहीं करेंगे, डिस्टेंस की बात नहीं करेंगे फर्दर के लिए। फार्दर के लिए हम तो डिस्टेंस की बात करेंगे। जो ऊपर वाला वर्ड है हमारा फार्दर, वो तो आता है डिस्टेंस के लिए कि भाई कितनी दूर, थोड़ी दूर, ज्यादा दूर। अब जो फार्दर वर्ड है उसका मतलब आगे तो होता है, लेकिन एक्शन की आगे आने वाला हमारा क्या रिएक्शन होगा, आगे आने वाला हमारा क्या एक्शन होगा, फर्दर एक्शन की बात करेंगे। ठीक है, यहाँ पे एक्शन की बात होगी। तो इसको हम एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका, नो फर्दर। अब देखो क्या लिखा है, no further action is required, कि आगे किसी एक्शन की रिक्वायर्ड नहीं है। तो यहाँ पे देखो फर्दर एक्शन यानी कि आगे किसी फर्दर यानी कि आगे किसी एक्शन की रिक्वायर नहीं है, फर्दर एक्शन। यहाँ पे कोई डिस्टेंस की बात नहीं हो रही कि भाई थोड़ी सी दूर जाना है, फर्दर डिस्टेंस है, नहीं, सिर्फ एक्शन की बात हो रही है यहाँ। ठीक है, एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं यहाँ पे, प्लीज डोंट मेक फर्दर डिले, कि प्लीज ज़्यादा देर मत करिए, मतलब आगे और देर मत करिए, please don't make further delay, कि आगे और देर मत करिए। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा कि फार्दर एंड फर्दर दोनों में क्या डिफरेंस है। फार्दर डिस्टेंस के लिए आता है, फर्दर एक्शन के लिए आता है। ठीक है, सिर्फ इतना सा डिफरेंस होता है जिसमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं, हमें पता नहीं चलता कि हम यहाँ पे फार्दर का यूज करें या फर्दर का यूज करें। तो आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट रूल की तरफ, जो है हमारा सम और एनी। सम और एनी में क्या डिफरेंस होता है, तो देख लेते हैं सम और एनी के क्या रूल हैं। सम, सम का मतलब होता है कुछ, ठीक है, और एनी, एनी मतलब होता है कोई। तो यहाँ पे हम दोनों में डिफरेंस देखेंगे कि सम को हम कहाँ यूज करते हैं और एनी को हम कहाँ यूज करते हैं। तो सम जो आता है हमारा पॉजिटिव सेंटेंस के लिए यूज होता है। किसके लिए यूज होता है, पॉजिटिव सेंटेंस। और एनी हमारा नेगेटिव सेंटेंस के लिए, नेगेटिव एंड इंटेरोगेटिव।
ठीक है, ये दोनों सेंटेंस के लिए होता है, नेगेटिव सेंटेंस के लिए भी और इंटेरोगेटिव के लिए एनी का यूज। किसका यूज? एनी का यूज। और सम का होता है हमारा पॉजिटिव सेंटेंस के लिए। सम को हम दोनों के साथ यूज करते हैं, काउंटेबल नाउन के साथ भी, काउंटेबल नाउन के साथ भी हम इसको यूज करते हैं और अनकाउंटेबल नाउन के साथ भी। ठीक है, ऐसे ही एनी को भी हम दोनों के साथ यूज करते हैं। एनी को भी हम काउंटेबल नाउन के साथ यूज करते हैं, काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों नाउन के साथ यूज करते हैं। ठीक है, इसके साथ भी और इसके साथ भी, दोनों के साथ यूज करते हैं। तो ये तो हमारी हो गई थी आ, कुछ एक तो सिमिलैरिटी हो गई और एक डिसिमिलैरिटी हो गई। तो अभी देख लेते हैं कि इनको एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो अभी हम बात करते हैं पहले पॉजिटिव प्लस अनकाउंटेबल। तो पॉजिटिव प्लस अनकाउंटेबल नाउन यानी कि positive sentence plus uncountable noun में सम का यूज हम कैसे करेंगे। जैसे हमने देखा I have some information for you, तो यहाँ पे हमने क्या देख रख, हाँ, यहाँ पे हमने क्या देखा कि I have some information for you. तो देखो सम का यूज क्या है इंफॉर्मेशन के साथ, तो ये इंफॉर्मेशन क्या है, अनकाउंटेबल है, ठीक है, और हमारा ये पॉजिटिव सेंटेंस है। तो सम के आ, सम को हमने इंफॉर्मेशन यानी कि अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज किया है, किसमें, पॉजिटिव सेंटेंस में। ठीक है, अगर हम इसको पॉजिटिव प्लस काउंटेबल, अगर हम काउंटेबल नाउन के साथ यूज करें इसको तो कैसे करेंगे, countable noun, positive plus countable noun, तो हम देखेंगे जैसे I have some book, I have some books, कि मेरे पास कुछ बुक्स है। यहाँ पे सम इंफॉर्मेशंस, यहाँ पे लिख लेंगे सम, सम इंफॉर्मेशंस लिख लेंगे, ठीक है, प्लूरल में लिख लेंगे इसको, और इसको हम यहाँ पे लिख लेंगे सम बुक्स। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि जो हमारा सम वर्ड है वो प्लूरल नाउन भी, यहाँ पे प्लूरल का भी यूज हो रहा है कि इंफॉर्मेशंस और बुक्स, तो प्लूरल में भी यूज होता है। ठीक है, ये भी ध्यान रखना है आपको कि जो सम है पॉजिटिव सेंटेंस, काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन दोनों के साथ और प्लूरल नाउन तीनों के साथ हमारा इसका यूज होता है। तो ये आपने देख लिया। अगर हम इसी सेंटेंस को एनी के साथ बनाएं तो हम क्या बनाएंगे, नेगेटिव में, नेगेटिव में बनाएंगे तो I have not any information. अब यहाँ पे इंफॉर्मेशन का यूज करेंगे, इंफॉर्मेशंस का यूज नहीं करेंगे, इंफॉर्मेशन फॉर यू। तो देखो क्या डिफरेंस है यहाँ पे सम में और एनी में। सम में तो हमने देखा पॉजिटिव सेंटेंस, इसमें हमने देखा नेगेटिव सेंटेंस। सम में हमने देखा यहाँ पे इंफॉर्मेशन यानी कि प्लूरल वर्ड है, और यहाँ पे एनी इंफॉर्मेशन यानी कि सिंगुलर है। तो ये ध्यान रखना है, एनी के साथ सिंगुलर का यूज होगा, ठीक है, और यहाँ पे सम के साथ प्लूरल का यूज होगा, और ये नेगेटिव के लिए यूज होगा और वो पॉजिटिव के लिए यूज होगा। तो अभी यहाँ पे ये जरूरी नहीं है, नाउन हम अनकाउंटेबल और अकाउंटेबल दोनों के साथ कर सकते हैं। तो ये हमारा क्या था, अनकाउंटेबल था। अभी हम देख लेते हैं इसको काउंटेबल के साथ, जैसे I have not any dog, कि मेरे पास कोई डॉग नहीं है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि आई हैव सम बुक्स, तो ये हमारा क्या है, प्लूरल है, और यहाँ पे हमने देखा डॉग हमारा सिंगुलर है। अभी हमने यहाँ देखा ये आई हैव पॉजिटिव है, पॉजिटिव है ये, और यहाँ पे हमने देखा आई हैव नॉट नेगेटिव है, और ये हमारा काउंटेबल है। तो काउंटेबल और अनकाउंटेबल तो सिमिलैरिटी दोनों में सेम है, बट ये पॉजिटिव में होता है और एनी नेगेटिव में होता है। और इसको हाँ इंटेरोगेटिव में भी कर देते हैं हम इसको, एनी को हम इंटेरोगेटिव में भी यूज कर सकते हैं। जैसे हमने बोल दिया have I, have I any information, कि क्या मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन है। तो हैव आई एनी इंफॉर्मेशन यानी कि इसको हम इंटेरोगेटिव में भी कर सकते हैं। तो ये भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपको। तो अभी एक और देख लेते हैं। अभी हमने क्या कहा कि जो सम है हम उसको सिर्फ पॉजिटिव में करते हैं, बट सम को हम नेगेटिव में तो करते ही नहीं है, लेकिन सम को हम इंटेरोगेटिव में कर सकते हैं। देखो सम प्लस इंटेरोगेटिव, तो सम को हम इंटेरोगेटिव में कर सकते हैं, लेकिन एक कंडीशन होनी चाहिए। क्या कंडीशन? कि रिक्वेस्ट होनी चाहिए वहां पर। क्या होनी चाहिए? रिक्वेस्ट। तो हम रिक्वेस्ट के लिए कर सकते हैं, सम को हम इंटेरोगेटिव में कर सकते हैं, बट वहां पे हमें रिक्वेस्ट दिखनी चाहिए। कैसे? एक सेंटेंस देख लेते हैं, जैसे would you like some water, तो हमने क्या देखा, would you like some water, तो ये अनकाउंटेबल नाउन है, ये हमारा अनकाउंटेबल है। तो would you like some water, तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि हम सम का इंटेरोगेटिव में भी यूज कर सकते हैं, सम के साथ इंटेरोगेटिव सेंटेंस में भी, लेकिन क्या है, एक कंडीशन है, रिक्वेस्ट होनी चाहिए यहाँ पे, ठीक है। ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि हम इसको यहाँ पे कैसे यूज करेंगे। हैव यू, यहाँ पे एक और देख लेते हैं एग्जाम्पल, जैसे हैव यू, आ, इसका देख लेते हैं इंटेरोगेटिव का, एक ही हमने लिखा है, दूसरा एक और देख लेते हैं, हैव यू एनी नोवेल, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, हैव यू एनी नोवेल, तो देखा हमने इंटेरोगेटिव में कर सकते हैं। बट यहाँ पे भी एक कंडीशन आ जाती है हमारी, क्या कंडीशन आ जाती है कि नो एनी का यूज नहीं करेंगे हम यहाँ पे। यहाँ लिख देती हूँ मैं, स्पेस नहीं है, यहाँ लिख देती हूँ नो एनी, नो एनी का यूज करना हमारा गलत होगा। जैसे अगर मैंने लिख दिया I have no any book, कि मेरे पास कोई बुक नहीं है, I have no any book, तो ये सेंटेंस मेरा रॉन्ग होगा। क्यों होगा? क्योंकि मैंने नो और एनी का यूज किया है। तो नो और एनी, नो भी adjective है और एनी भी adjective है, तो दो adjective एक साथ एक ही नाउन के लिए नहीं आ सकते। ठीक है, दो adjective एक साथ एक ही नाउन के लिए नहीं आ सकते। तो नो एनी का कहीं पर भी आप देख रहे हो I have no any book, तो ये वर्ड हमारा गलत है, ये सेंटेंस हमारा गलत है, क्योंकि नो एक अपने आप में खुद से ही adjective है और एनी भी adjective है, तो दो adjective हो गए और दोनों adjective का यूज हम एक साथ नहीं कर सकते एक ही नाउन के लिए। ठीक है, तो I think आपको ये समझ में आ गया होगा कि सम और एनी में क्या डिफरेंस है। नेक्स्ट चलते हैं अपने नेक्स्ट चलते हैं अपने दूसरे adjective की तरफ, जो है हमारा लेटर, लेटेस्ट, लेटर और लास्ट। तो यहाँ पे हमें चार adjective दिख रहे हैं और चारों सिमिलर से लग रहे हैं। आ, इनमें थोड़ी कंफ्यूजन हो रही है कि भाई लेटर लेटर कहाँ यूज़ हम करें इसको। हम कई बार बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहाँ पर हम लेटर का यूज़ करें और कहाँ पर हम लेटर का यूज़ करें, कहाँ लेटेस्ट का यूज़ करें और कहाँ पर लास्ट का यूज़ करें। तो सबसे पहले तो इन चारों के हम आ, देख लेते हैं पॉजिटिव डिग्री, क्योंकि जो लेटर है और लेटेस्ट है और लेटर और लास्ट, ये हमारी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री है। तो अभी देख लेते हैं कि इनकी पॉजिटिव डिग्री कौन सी है जिससे ये बने हैं। तो जो हमारी पॉजिटिव डिग्री है वो है हमारी लेट, लेट डिग्री है हमारी, और लेट की जो हमारी कंपैरेटिव डिग्री होगी वो होगी लेटर और लास्ट। ठीक है, और लेट की ही दूसरी एक दूसरे तरीके से भी हम इसको लिख सकते हैं लेट को, आ, ये हो जाएगा लेटर और लेटेस्ट। ठीक है, ये दोनों की जो रूट है हमारी, यानी कि इन दोनों की ही पॉजिटिव डिग्री हमारी लेट है। ठीक है, लेट से ही लेटर बना है और लेट से ही लेटर बना है, और लेट से ही लास्ट बना है और लेट से ही लेटेस्ट बना है। अब इनमें डिफरेंस क्या होता है, इन चारों वर्ड में डिफरेंस क्या होता है। जो ये लेटर है, ये वाला जो वर्ड है लेटर, इसका मतलब होता है बाद में, सॉरी इसका मतलब होता है बाद वाला। क्या होता है इसका मतलब? बाद वाला। और जो ये लास्ट, लास्ट का मतलब होता है सबसे आखिरी, सबसे आखिर, यानी कि बिल्कुल अंतिम, इसको बोलेंगे अंतिम, यानी कि इसके बाद कुछ नहीं होता। लास्ट हो गया यानी खत्म हो गया, इसके बाद कुछ नहीं है, सबसे आखिर है, आ, सबसे आखिर है ये। ठीक है, अभी ये देखते हैं लेटर। लेटर मतलब होता है बाद में, कि कोई भी काम हम बाद में करेंगे तो वहां पे हम यूज करेंगे लेटर का। किसी भी काम को अगर हम बाद में कर रहे हैं तो लेटर का करेंगे। और बाद वाला, बाद वाला और बाद में, दोनों में डिफरेंस होता है। ठीक है, अभी होता है लेटेस्ट। लेटेस्ट मतलब होता है सबसे नया। क्या होता है? सबसे नया।
तो इन चारों में क्या डिफरेंस है, देखो एक बार और देख लेते हैं। लेटर, लेटर मतलब होता है बाद में, यानी कि कोई भी बाद वाला। जैसे दो चीजें हैं हमारे पास, एक पहली एक दूसरी, तो दूसरी हमारी होगी लेटर, बाद वाली, ठीक है। और ये है लास्ट, लास्ट मतलब सबसे आखिरी, अंतिम, इसके बाद कुछ नहीं, खत्म सब। फिर है लेटर, लेटर मतलब होता है बाद में, कोई भी काम बाद में करना, कि बाद में कर लेंगे, या I will see you, I will see you later, कि मैं तुम्हें बाद में देख लूंगा, लेटर। तो ये लेटर मतलब होता है बाद में। तो लेटर का मतलब होता है बाद में, जैसे कि I will see you later, कि मैं आपको बाद में देख लूंगा या बाद में मिलूंगा आपसे। और लेटेस्ट, लेटेस्ट मतलब होता है सबसे नया, सबसे नया है लेकिन खत्म नहीं हुआ, मतलब खत्म नहीं है, खत्म नहीं है, नया है सबसे, इसके आखिर में भी कुछ आ सकता है, इसके बाद भी कुछ आ सकता है, कहते हैं latest, latest fashion, latest technology. तो यहाँ पे ये वाले वर्ड आते हैं। तो चारों में आपने मीनिंग देख ली चारों के। अभी हम क्या करेंगे, जो हमारा ये लेटर और लास्ट है, इसको हम यूज करते हैं पोजीशन के लिए। किसके यूज करते हैं? पोजीशन के लिए, ठीक है, पोजीशन के लिए, रैंक के लिए, इसको हम रैंक या पोजीशन के लिए यूज करते हैं। और जो ये है हमारा लेटर और लेटेस्ट, इसको हम यूज करते हैं टाइम के लिए, ठीक है, समय के लिए, टाइम के लिए यूज करते हैं। तो इतना आपको अभी क्लियर हो गया होगा। अभी यहाँ तक शायद कुछ दिक्कत आपको होगी नहीं कि भाई चारों का मीनिंग क्या है और किसको हम किसके लिए यूज करते हैं। तो अभी हम क्या देखेंगे, इनके हम सेंटेंस के इनके थ्रू समझेंगे, क्योंकि मीनिंग हमें समझ में आ गया और कहाँ यूज करना है ये अब देख लेते हैं। जैसे I will see you, कि मैं आपसे मिलूंगा लेटर, यानी कि बाद में। I will see, I will see you later. तो देखो यहाँ पे बाद में यानी टाइम की बात की गई है कि मैं आपको बाद में मिलूंगा, ठीक है। तो लेटर यानी बाद में, यहाँ पे टाइम के बारे में बताया गया है। अगर हम कहें I have two things, कि मेरे पास दो चीजें हैं, I have two things, he choose latter one, कि उसने बाद वाली को चुना। तो देखो मेरे पास दो चीजें हैं, ही चूज, उसने किसको चूज किया, लेटर वन, यानी बाद वाली को, बाद वाली। तो यहाँ पे बाद वाली पोजीशन, यानी कि पोजीशन जो बाद में रखी थी, यानी कि पोजीशन की बात हो रही है, कौन सी चीज जो बाद में रखी हुई थी। तो अभी हम यहाँ पे इसको समझेंगे, जैसे हमारे पास दो चीजें हैं, दो चीजें हैं, नंबर वन और नंबर टू। तो जो ये पहले वाली होती है इसको तो हम बोलते हैं फॉर्मर, पहले वाली चीज को हम बोलते हैं फॉर्मर, और जो दूसरी होती है उसको बोलते हैं हम लेटर, लेटर मतलब बाद वाली, ठीक है। यह है पहले वाली और ये बाद वाली। अगर वो पहले वाली चुनता है तो ही चूज फॉर्मर वन, तो उसने पहले वाली चुनी है। अगर वो दूसरे नंबर की चूज करता है तो आ जाएगा <clears throat> बाद वाली को चूज करता है तो आ जाएगा ही चूज लेटर वन, बाद वाली। तो यहाँ पे पोजीशन यानी कि दो चीज रखी है, एक पहले नंबर पे और एक दूसरे नंबर पे। जो पहले वाली चीज होती है उसको तो बोलते हैं फॉर्मर, और जो दूसरे नंबर वाली होती है उसको बोलते हैं लेटर। तो बाद, बाद वाली को जब चूज करेंगे तो हम बोलेंगे लेटर वन, ठीक है। तो इतना क्लियर हो गया होगा आपको।
तो लेटर और लेटर दोनों में डिफरेंस पता चल गया होगा कि भाई वो रैंक के लिए होता है, पोजीशन के लिए होता है लेटर का यूज, और लेटर का टाइम के लिए होता है। अभी हम देख लेते हैं लास्ट और लेटेस्ट में क्या डिफरेंस है। लास्ट और लेटेस्ट। अभी जो लेटेस्ट है, देखो लेटेस्ट, लेटेस्ट का मतलब होता है सबसे नया, सबसे नया कि उसके अभी नई नई टेक्निक आई है, नई नई टेक्नोलॉजी आई है। जैसे हम कह देते हैं लेटेस्ट फैशन, लेटेस्ट फैशन, या हम कह देते हैं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी। ठीक है, तो लेटेस्ट फैशन, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, लेकिन ये खत्म नहीं, इसके बाद भी दूसरा लेटेस्ट हो सकता है, यानी कि ये पुरानी हो गई तो लेटेस्ट नया आ गया, फिर ये वाली टेक्नोलॉजी पुरानी हो गई तो दूसरी आ गई, और लास्ट क्या है वो तो हमेशा के लिए खत्म हो गया है, सबसे लास्ट हो गया। लेकिन लास्ट का भी देख लेते हैं, जैसे लास्ट मतलब होता है सबसे आखिरी, यानी कि उसके बाद नहीं है, सबसे आखिरी है, सबसे आखिरी। दोनों में यही फर्क होता है बस, ये सबसे नया और ये सबसे आखिरी। अगर हम बोले देखो this is the latest fashion, कि ये नया नया फैशन है, तो हम यहाँ यूज करेंगे लेटेस्ट का। ठीक है, अगर हम देखें एक सेंटेंस और देख लेते हैं, एट लास्ट। एट लास्ट मतलब आखिरी में। अब यहाँ क्या एट लास्ट वर्ड आते ही समझ में आ गया कि आखिरी में, यानी कि लास्ट वर्ड का यूज हुआ है, आखिरी में, सबसे आखिरी में जो प्रिंसिपल हैं, the principal distribute distributed the prizes, कि सबसे आखिरी में प्रिंसिपल ने प्राइजेस को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो अभी आपको समझ में आ गया होगा एट लास्ट और लेटेस्ट दोनों में क्या फर्क है, और लेटर और लेटर दोनों में क्या फर्क है। I think ये पूरी तरह क्लियर हो गया होगा। शायद इसके बाद दोबारा आपको इसकी जरूरत ना पड़े इसको समझने की, और यहाँ पर ही आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते हैं अपने नेक्स्ट रूल है हमारा, नेक्स्ट adjective है हमारे एल्डर, एल्डेस्ट, ओल्डर, ओल्डेस्ट। तो देख लेते हैं एल्डर, एल्डेस्ट और ओल्डर, ओल्डेस्ट। तो एल्डर और ओल्डर, तो कई बार एल्डर ओल्डर में कंफ्यूजन हो जाती है, या फिर एल्डेस्ट या ओल्डेस्ट में कंफ्यूजन हो जाती है। ब्रैकेट में दो वर्ड गिवन है, एल्डर और ओल्डर, तो हमें समझ में नहीं आता कि भाई यहाँ पे एल्डर फिल करें या ओल्डर फिल करें, या फिर कोई एरर गिवन है तो हमें समझ में नहीं आता कि भाई एल्डर में एल्डर की जगह ओल्डर भी आ सकता है या ओल्डर की जगह एल्डर भी यहाँ पे आ सकता है। तो एल्डर मतलब होता है बड़ा और एल्डेस्ट मतलब होता है सबसे बड़ा, क्योंकि सुपरलेटिव डिग्री है, और एल्डर जो है हमारी कंपैरेटिव डिग्री है। तो अभी हम क्या बात करेंगे, यहाँ पे होता है ये बड़ा और ये सबसे बड़ा। तो जो ये दोनों वर्ड है एल्डर और एल्डेस्ट, इसका जब हम यूज करते हैं, ये हम करते हैं ब्लड रिलेशन शो करने के लिए। क्या करते हैं, ब्लड रिलेशन।
ब्लड रिलेशन को शो करता है कि वह मेरा भाई है, वह मेरी बहन है, वह मेरा बड़ा भाई है, वह मेरी बड़ी बहन है, तो यहाँ पे ब्लड रिलेशन शो होती है। और ओल्डर, ओल्डर का मतलब होता है बड़ा, बड़ा भी होता है और पुराना, इसको हम पुराने की जगह पे भी यूज करते हैं और बड़े की जगह पे भी यूज करते हैं। आ, तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, आ, इनको एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एल्डर और एल्डेस्ट की। जैसे he is, he is my elder brother, कि वह मेरा बड़ा भाई है, एल्डर ब्रदर। तो हमने क्या कहा कि वह मेरा बड़ा भाई है, तो अपना मेरा भाई है तो यानी ब्लड रिलेशन है। क्या शो हो रही है? ब्लड रिलेशन शो हो रही है, तो इसलिए हमने यहाँ पे एल्डर का यूज किया। ओल्डर का नहीं करेंगे क्योंकि ब्लड रिलेशन ओल्डर के लिए नहीं आता। ब्लड रिलेशन किसके लिए आता है? सिर्फ एल्डर यानी एल्डर वर्ड के लिए आता है। अगर यहाँ पे हम लिख दें he is my older brother, कि वह मेरा बड़ा भाई है, तो ओल्डर ब्रदर ये गलत होगा। क्यों गलत होगा? क्योंकि हमने पहले ही बता दिया कि ब्लड रिलेशन, क्योंकि भाई है मेरा तो ब्लड की रिलेशन तो होगी, तो एल्डर का यूज होगा, ओल्डर का नहीं। ठीक है, और एक और देख लेते हैं यहाँ पे sentence, he is the eldest son of the family, कि वह फैमिली का सबसे बड़ा बेटा है। अब बात हो रही है फैमिली की, तो क्या हुआ? ब्लड रिलेशन, तो इसलिए एल्डेस्ट का यूज किया है। ओल्डेस्ट का नहीं करेंगे यहाँ पे, एल्डेस्ट का यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि ब्लड रिलेशन की बात हो रही है। ठीक है, एल्डेस्ट का करेंगे। तो ये समझ में आ गया होगा एल्डेस्ट का मीनिंग। तो आपको एल्डेस्ट का मतलब क्या होता है। अभी क्या करेंगे हम यहाँ पे देख लेते हैं जो एल्डर वर्ड है, एल्डर, हाँ एल्डर से हम, एल्डर के बाद हम टू तो लगा सकते हैं, एल्डर के बाद हम टू लगा सकते हैं अगर रिक्वायरमेंट है, बट ओल्डर के बाद, ओल्डर के बाद हम टू का यूज नहीं करते। ठीक है, ओल्डर टू, ओल्डर टू हमारा गलत होगा। ओल्डर के बाद हम किसका यूज करते हैं? Then का, ओल्डर देन, तो ये हमारा सही होगा। ओल्डर देन हमारा करेक्ट है और एल्डर टू हमारा करेक्ट है। तो बोला एल्डर टू तो हम लगा सकते हैं अगर रिक्वायरमेंट है, बट ओल्डर टू तो बिल्कुल नहीं लगता, ओल्डर टू हम यूज नहीं करेंगे, बट ओल्डर देन का यूज करेंगे। अभी ओल्डर, ओल्डर के बारे में देख लेते हैं। जैसे he is older than me. अब हमने क्या कहा कि वह मुझसे बड़ा है, he is older than me. अब वह मुझसे बड़ा है तो जरूरी नहीं कि हमारे में ब्लड रिलेशन हो, तो यहाँ पे पता नहीं चल रहा कि ब्लड रिलेशन शो नहीं हो रही, तो हमने इसलिए ओल्डर का यूज किया है। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा कि कहाँ पे एल्डर का यूज करते हैं और कहाँ पर ओल्डर का यूज करते हैं। अभी जो मैंने बताया था कि ओल्डर मतलब बहुत पुराना भी होता है, तो यहाँ पे देखो एक सेंटेंस देख लेते हैं। This building is the oldest in the city. अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि जो ये बिल्डिंग है शहर में सबसे पुरानी है, तो द ओल्डेस्ट का यूज किया है क्योंकि यहाँ पे बात हो रही है पुरानी की, कि सबसे पुरानी बिल्डिंग है, तो यहाँ पे एल्डेस्ट नहीं लिखेंगे क्योंकि एल्डेस्ट का मतलब तो पुराना होता ही नहीं है, ओल्डेस्ट का मतलब होता है, तो इसलिए यहाँ पे हम ओल्डेस्ट का यूज करेंगे। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। This is the oldest college in the city, कि यह भाई शहर का सबसे पुराना कॉलेज है। तो यहाँ पे हमने क्या यूज किया है, द ओल्डेस्ट। तो अभी अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपको कि भाई एल्डर, ओल्डर और एल्डेस्ट, ओल्डेस्ट कहाँ कहाँ पर यूज होते हैं। तो अभी चलते हैं अपने नेक्स्ट रूल की तरफ। तो जो हमारा नेक्स्ट और नियर ही है, ठीक है। तो नियर और नेक्स्ट, अभी जो नियर है, नियर मतलब होता है पास में, ठीक है, नियर का मतलब होता है पास और नेक्स्ट का मतलब होता है अगला। तो पहले देख लेते हैं, नियर का मतलब होता है पास और नेक्स्ट का मतलब होता है अगला। तो ये आपको समझ में आ ही गया, हमें वर्ड से ही पता चल गया नियर और नेक्स्ट में क्या डिफरेंस है। अब जो नियर है वो हमारा यूज होता है शॉर्टेस्ट, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के लिए, ठीक है। और जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट यूज होता है हमारा ऑर्डर के लिए, ऑर्डर, ये हमारा ऑर्डर के लिए यूज होता है कि भाई नेक्स्ट कौन आएगा, उसके बाद नेक्स्ट कौन आएगा, तो ऑर्डर के लिए यूज होता है। और ये होता है हमारा डिस्टेंस के लिए और ये होता है ऑर्डर के लिए, सिर्फ दोनों में यही डिफरेंस है। बट अभी इसको हम देख लेते हैं कि कैसे, इसको हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। ऑर्डर का मतलब हो गया यहाँ पे सीक्वेंस ऑफ द थिंग। देख लो ऑर्डर का मीनिंग मैं आपको बताती थी, ऑर्डर क्या होता है, sequence, sequence of things coming, sequence of thing coming one after the other, one after the other, यानी कि जब एक के बाद एक चीजें सीक्वेंस में आती जाती है, नेक्स्ट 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 ऐसे, तो उसको बोलते हैं, आ, ये इसका मीनिंग है नेक्स्ट का, ठीक है, sequence of the things coming one after the other. अभी हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पे समझ लेते हैं। देखो जैसे Ram lives, Ram lives near to my house, कि जो राम है मेरे घर के पास में रहता है, तो Ram lives near to my house. तो यह आ गया हमारा कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, पास में ही रहता है। अभी देख लेते हैं एक और सेंटेंस, जैसे my uncle lives in the next house, कि जो मेरे अंकल हैं वो अगले ही घर में रहते हैं, यानी कि हमारे घर से नेक्स्ट घर में ही रहते हैं। नेक्स्ट मतलब अगला और नियर मतलब पास में। ये आपको समझ में आ गया होगा, अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो एक और सेंटेंस यहाँ पे देख लेते हैं, जैसे my house is near to the railway station, कि जो मेरा घर है वो रेलवे स्टेशन के पास है। ठीक है, अगर यहाँ पे हम लगा देंगे next to the railway station तो हमारा क्या हो जाएगा, रेलवे स्टेशन से अगला घर है। जैसे एक और देख लेते हैं यहाँ पे सेंटेंस, अच्छे से क्लियर हो जाएगा। उसके बाद she is, she is sitting next to her mother, कि वह अपनी मम्मी के पास बैठी है। तो नेक्स्ट टू यहाँ पे आएगा अगले, मतलब कि पोजीशन है यहाँ पे, डिस्टेंस तो नहीं है कि दूर बैठी है पास में, मतलब आ, यहाँ पे डिस्टेंस की तो बात नहीं हो रही, तो वह अपनी मम्मी के पास बैठी है, तो पास के लिए यहाँ पे आएगा नेक्स्ट टू, क्योंकि ऑर्डर में बैठी है कि एक के बाद एक सीक्वेंस में बैठी है। सीक्वेंस ऑफ द थिंग्स मैंने बताया, coming one after the other, कि अपनी मम्मी के पास में बैठी है, वन आफ्टर द अदर वाली बात हो रही है यहाँ पे, तो यहाँ पे हमने नेक्स्ट टू का यूज किया है। तो ये भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। एक और सेंटेंस देख लेते हैं, जितने ज़्यादा हम सेंटेंस करेंगे उतना ही अच्छा से हमें समझ में आएगा। I will meet you, I will meet you at the next crossing, कि मैं आपको नेक्स्ट क्रॉसिंग पे मिलूंगा, यानी कि उसने बात की है मिलने की कि वो उसको नेक्स्ट यानी अगली, कहाँ पर मिलेगा, अगली क्रॉसिंग पर मिलेगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से, और आई थिंक आपको पूरी तरह क्लियर हो गया होगा कि नियर और नेक्स्ट को हम कहाँ कहाँ पर यूज़ करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ, जो है हमारा ईच और एवरी। ईच और एवरी, अब ईच और एवरी दोनों का सेम ही मीनिंग होता है। ईच माने क्या होता है, प्रत्येक, और एवरी माने भी प्रत्येक, या फिर हम इसको बोल सकते हैं हर एक, हर एक। तो दोनों का सेम मीनिंग होता है। तो डिफरेंस क्या है, मीनिंग तो सेम है यहाँ पे। अब डिफरेंस क्या है, जो ईच है हमारा, जो ईच है उसको हम यूज करेंगे किसके लिए, दो या दो से ज़्यादा चीज़ों के लिए। तो हम इसको यूज करते हैं टू के लिए या फिर मोर थिंग्स, मोर थिंग्स के लिए, टू और मोर थिंग्स के लिए यूज करते हैं। मतलब दो के लिए भी हम इसको करते हैं और दो से ज़्यादा के लिए भी करते हैं। और जो हमारा एवरी है उसको हम किसके लिए यूज करते हैं, सिर्फ मोर देन टू, यानी दो से ज़्यादा के लिए यूज करते हैं, मोर देन टू के लिए यूज करते हैं। तो इतना समझ में आ गया होगा कि जो ईच का यूज है हम टू, दो के लिए भी कर सकते हैं और मोर देन टू के लिए भी कर सकते हैं, एंड जो एवरी है हमारा उसको हम मोर देन टू के लिए करते हैं। बट क्या फ़र्क है, इसको तो हम करते हैं डेफिनेट नंबर के लिए। किसके यूज़ करते हैं, डेफिनेट नंबर के लिए यूज़ करते हैं। डेफिनेट नंबर जैसे निश्चित संख्या के लिए, निश्चित, ठीक है। और मोर देन टू को हम यूज करते हैं इनडेफिनिट के लिए, इनडेफिनिट नंबर के लिए करते हैं। इनडेफिनिट नंबर का मतलब अनिश्चित, अनिश्चित संख्या के लिए, ठीक है। इनडेफिनिट नंबर के लिए करते हैं और इसको डेफिनिट नंबर के लिए करते हैं। तो इतना क्लियर हो गया होगा। तो अभी पहले क्या करेंगे, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे, फिर थोड़े जो एक दो रूल रह गए वो मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे देख लेते हैं ईच ऑफ टू गर्ल्स। तो यहाँ पे देखो ईच ऑफ टू गर्ल्स, ये डेफिनेट नंबर है, दो लड़कियों की बात हो रही है। तो each of two girls get a prize, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे नंबर क्या है, डेफिनेट नंबर है, इसलिए हमने इसके साथ ईच का यूज किया है। अगर हम करें ईच ऑफ फाइव गर्ल्स, अगर हम पांच लड़कियों की बात करें, क्योंकि हमने क्या कहा है कि दो से ज्यादा के लिए भी इसका यूज करेंगे, तो एवरी ऑफ फाइव गर्ल्स नहीं लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे ईच, क्योंकि ये क्या नंबर है, डेफिनेट नंबर है। तो each of five girls get a prize. तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि ईच का यूज हमें क्या करना है। ईच का यूज हम दो चीज के लिए भी कर सकते हैं और दो से ज्यादा चीज के लिए भी कर सकते हैं। दूसरा, इसको हम डेफिनेट नंबर के साथ करते हैं, कि निश्चित नंबर टू तीन चार, वो टू थ्री फोर फाइव सिक्स इनके लिए करते हैं, ठीक है। और जो ईच है, ईच के बाद हम ऑफ का यूज कर सकते हैं, ईच के बाद हम ऑफ का यूज कर सकते हैं। अब क्यों कर सकते हैं, क्या रीजन है इसका, क्योंकि जो ईच है वो हमारा adjective भी है और ये हमारा प्रोनाउन भी है, ठीक है। ये हमारा adjective भी है और ये प्रोनाउन भी है। और जो एवरी है, एवरी, उसके बाद हम ऑफ का यूज नहीं कर सकते, एवरी के साथ ऑफ का यूज नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि ये सिर्फ एक adjective है, ठीक है। एवरी जो है सिर्फ adjective है और जो ईच है वो हमारा adjective भी है, प्रोनाउन भी है, तो उसके बाद हम ऑफ का यूज कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं एवरी का, एवरी के एग्जाम्पल देख लेते हैं। Every students was happy, was happy, क्योंकि हर, हर कोई स्टूडेंट्स खुश था, तो यानी कि हर स्टूडेंट्स कैसे थे, खुश थे। तो यहाँ पे हमने देखो स्टूडेंट्स क्या है हमारा इंडेफिनिट नंबर है, यानी कि हम उनको काउंट नहीं कर रहे, हमें पता नहीं कितने स्टूडेंट है। और यहाँ पे मोर देन टू है, यानी कि दो से ज़्यादा नंबर है। तो यहाँ पे हमने एवरी का यूज़ किया है कि एवरी स्टूडेंट वॉज हैप्पी। तो ईच और एवरी को आपने अच्छे से क्लियरली समझ लिया होगा। तो अभी चलते हैं अपने नेक्स्ट adjective की तरफ। आ, सबसे पहले जो हमारा adjective लिखा हुआ है वो है लिटिल, आ लिटिल और द लिटिल। अब तीनों में डिफरेंस हम समझेंगे। देखो हमारे पास तीन वर्ड लिखे हुए हैं यहाँ पे, लिटिल, अ लिटिल और द लिटिल, जहाँ पे हमें सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन होती है कि हम वहाँ पे क्या वर्ड का यूज़ करें, लिटिल का करें या अ लिटिल का करें या द लिटिल का करें, क्योंकि कुछ भी हमें डिफरेंस नहीं दिखता है कि तीनों में क्या डिफरेंस है। तो आज हम उसी डिफरेंस को अपने यहाँ पे ख़त्म करने जा रहे हैं कि भाई तीनों में क्या डिफरेंस है। इसको देखने के बाद आपको पूरी तरह से क्लियरली समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे हम किस चीज़ का यूज करना है, कौन से हमें adjective का यूज़ करना है। अभी सबसे पहले बात करते हैं लिटिल की। लिटिल का मतलब होता है कुछ नहीं, लिटिल का मतलब होता है कुछ नहीं। तो यहाँ पे इसका मतलब होता है नोट मच, नोट मच, ठीक है। मतलब कि यहाँ जो है लिटिल की बात है कि मेरे पास लिटिल चीज है, तो यानी कि मेरे पास कुछ नहीं है, यानी ना के बराबर। इसको हम कह सकते हैं कि ना के बराबर चीज है, कि इतनी चीज है कि मैं तुम्हें दे ही नहीं सकता, कि कोई तुम्हारे पास कोई चीज मांगने के लिए आया और तुम्हारे पास वो चीज़ बिल्कुल ना के बराबर है, कि तुम्हारे अपने खुद के यूज़ के से भी कम है, मतलब तुम उसको यूज़ करना चाह रहे हो लेकिन तब भी कम है, तो वो ना के बराबर है, तो तुम क्या कहोगे, उसको चीज़ को वो किसी को दोगे नहीं। क्यों? क्योंकि तुम्हारे लिए ही वो कम है, तो वो लिटिल होती है, यानी कि बहुत कम है, ना के बराबर है, तुम उसको किसी को शेयर नहीं कर सकते, उसको किसी को दे नहीं सकते। तो इसीलिए जो ये लिटिल वर्ड है इसका नेगेटिव सेंस होता है। कौन सा सेंस होता है इसका? नेगेटिव, यानी कि इसमें चीज़ हमें इसको अगर हम सेंटेंस में यूज़ करते हैं लिटिल वर्ड को, तो वहाँ पे हमें पता चलता है कि हमारे पास कुछ है ही नहीं, कुछ नहीं है। अगर है भी तो वो बिल्कुल इतना है कि हम किसी को दे नहीं सकते उसको। तो ये क्लियर हो गया आपको। अभी हम बात करेंगे आ लिटिल की। तो आ लिटिल मतलब होता है थोड़ा सा कुछ, थोड़ा सा कुछ, यानी कि यहाँ पे हो गया हमारा थोड़ा सा कुछ, यानी कि यहाँ पे चीज हमारे पास है, कोई तुम्हारे पास मांगने के लिए आया और तुम्हारे पास थोड़ी सी है तो आप उसको दे दोगे। यहाँ पे इतनी है, मतलब ज्यादा नहीं है लेकिन इतनी है कि आप उसको थोड़ी सी दे सकते हो। तो यहाँ पे है सम दाओ नोट मच, मतलब है लेकिन ज्यादा नहीं है, थोड़ी सी है बट ज्यादा नहीं है। दा लिटिल का मतलब हो गया जो सब कुछ थोड़ा सा, यानी कि यहाँ पे चीज हमारे पास है लेकिन जितनी भी है वो सब खत्म हो गई, मतलब जो सब कुछ है वो थोड़ी सी थी और लेकिन वो हमने सब खत्म कर दी, यहाँ पे स्पेंड कर दी, खर्च कर दी, जो भी थोड़ी सी थी वो सारी मिला के हमने खत्म कर दी। तो यहाँ पे आएगा not much but all there is, यानी कि ज्यादा नहीं थी और जो भी थी वो थोड़ी बहुत जो भी थी सारी मिला के वो सब खत्म हो गई। तो यहाँ पे हमने मीनिंग तो इसका समझ लिया, अभी देखते हैं इसको कैसे यूज करना है। तो पहले मैंने क्या बताया था आपको कि जो मेरा, जो हमारा ये लिटिल वर्ड है ये नेगेटिव सेंस में इसके ये हमें क्या दिखाता है, नेगेटिव सेंस दिखाता है। बट जो आ लिटिल है वो पॉजिटिव सेंस दिखाता है। क्या दिखाता है? पॉजिटिव सेंस। क्यों? क्योंकि उससे हमें पता चल रहा है कि थोड़ी सी चीज हमारे पास है, हम मना नहीं कर रहे यहाँ पे, यहाँ पर है। और जो दा लिटिल है वो भी पॉजिटिव सेंस दिखाता है।
ठीक है, तीनों में डिफरेंस क्या है कि जो लिटिल है वो नेगेटिव सेंस दिखाता है, यानी कि यहाँ पे हम साफ साफ मना कर देंगे भाई हमारे पास कुछ नहीं है। और जो आ लिटिल है वो हमें पॉजिटिव सेंस दिखा देता है, यानी कि थोड़ी सी है भाई तुम ले लो। और जो दा लिटिल है कि भाई जो थोड़ी बहुत थी वो सारी खत्म हो गई, आ, जितनी भी हमारे पास सब कुछ थी सारी मिला के जो एक साथ होगी वो होगी जो सब कुछ थोड़ा सा। तो जैसे मैं हम एक सेंटेंस के थ्रू अब इसको यहाँ पे समझेंगे, जैसे I have little water, I have little water, I can't give you, कि मेरे पास थोड़ा सा पानी है और मैं तुम्हें नहीं दे सकता। मैं तुम्हारे पास कोई मांगने आया कि भाई थोड़ा सा पानी दे दो, तो उसने कहा आई हैव लिटिल वाटर, यानी ना के बराबर पानी है कि भाई मैं तुम्हें दे ही नहीं सकता, इतना पानी है कि मैं तुम्हें बिल्कुल भी दे ही नहीं सकता। और एक और चीज़ और देख लेते हैं यहाँ पे कि ये हमारा वाटर जैसे क्या है, अनकाउंटेबल। तो ये जो लिटिल और आ लिटिल और दा लिटिल होते हैं वो अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज होते हैं। किसके साथ यूज होते हैं? अनकाउंटेबल। तीनों ही हमारे, ये लिटिल भी और आ लिटिल भी और दा लिटिल भी, तीनों हमारे अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज होते हैं। ठीक है, तो वाटर क्या है? अनकाउंटेबल है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि भाई थोड़ा सा पानी है बट इतना है कि भाई मैं दे नहीं सकता। अब एक सेंटेंस और देख लेते हैं, he has little knowledge of computer. तो भाई उसने क्या कहा है यहाँ पे सेंटेंस में कि है ही हैज लिटिल नॉलेज, कि उसके पास थोड़ी सी नॉलेज है कंप्यूटर की, यानी कि ना के बराबर नॉलेज है, यानी कि उसको कंप्यूटर का ज्ञान नहीं है, ना के बराबर है ये तो मतलब नहीं है, तो कम है उसके पास। अभी हम देख लेते हैं एक और sentence, there is little hope of his recovery, of his recovery. तो यहाँ पे देखो there is a little hope of recovery, यानी कि उसकी सही होने की लिटिल होप है, यानी कि कम होप है, कम मतलब ना के बराबर होप है, ये मतलब थोड़ी सी बिल्कुल भी उम्मीद नहीं है कि वो अब रिकवर होगा, यानी कि he is not likely recover, he is not possibly, sorry यहाँ पे पॉसिबली लिख देंगे, हाँ पॉसिबली रिकवर, यानी कि बहुत मुश्किल है उसका बचना, उसका सही होना बहुत मुश्किल है, यानी कि बहुत कम उम्मीद है, ना के बराबर उम्मीद है उसकी रिकवरी की। अगर इसी सेंटेंस को हम ऐसे लिखें कि देयर इज आ लिटिल, अगर हम इसको लगा दें a little hope of his recovery, of his recovery, तो यहाँ पे क्या बना कि थोड़ी सी उम्मीद है, क्योंकि थोड़ा सा कुछ, जैसे मैंने आपको बताया आ लिटिल का मतलब होता है थोड़ा सा कुछ, यानी कि थोड़ी सी उम्मीद है कि वो रिकवर हो सकता है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम थोड़ी सी उम्मीद है हमें यहाँ पे उसके बचने की, उसके रिकवर होने की थोड़ी सी उम्मीद है हमें यहाँ पर। तो हम लिखेंगे ही मे पॉसिबली रिकवर, ठीक है, ही मे पॉसिबली रिकवर, तो यानी कि वो यहाँ पर सही हो सकता है। और he is not possibly recover कि वो यहाँ पर, या लाइकली भी आ सकता है, सॉरी इसको काट ही देते हैं, he is not possibly recover यानी कि वो यहाँ पर सही होने की उसकी पॉसिबिलिटी नहीं है और यहाँ पे उसकी पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पे रिकवर होने की पॉसिबिलिटी नहीं है और यहाँ पे पॉसिबिलिटी है। तो यानी कि आ लिटिल का मतलब उम्मीद है थोड़ी और लिटिल का मतलब उम्मीद नहीं है। तो ये दोनों में आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा और आई थिंक अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो थर्ड वाला देख लेते हैं, द लिटिल। तो यहाँ पे देख लेते हैं the little money she had, the little money she had was also spend on medicine. तो यहाँ पे हमने जो सेंटेंस देखा है उससे हमें क्या पता चला, उससे हमें पता चला है कि the little money she had, कि उसके पास थोड़े से पैसे थे, was also spend on medicine, मतलब उसके पास सारे मिला के थोड़े से पैसे थे और वो भी सारे मेडिसिन पे ख़त्म हो गए, यानी कि सब कुछ जो सब कुछ थोड़ा सा था वो स्पेंड हो गया मेडिसिन के ऊपर। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि आ लिटिल, द लिटिल और लिटिल में क्या डिफरेंस है। तो आई थिंक अभी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अभी चलते हैं अपने नेक्स्ट adjective की तरफ, जो भी सेम ऐसे ही adjective है, आ, उसमें भी बहुत कंफ्यूजन होती है। जो हमारा adjective है ये फ्यू, आ फ्यू और द फ्यू, तो इसमें भी काफ़ी कंफ्यूजन हो जाती है हमें आ, जब हम इसको फिल करते हैं तो फ्यू, आ फ्यू और द फ्यू। तो सेम वैसे ही हम इसको करेंगे जैसे भी हमने लिटिल, आ लिटिल और द लिटिल को करा। तो अभी हमने क्या देखा था कि जो लिटिल, द लिटिल और आ लिटिल है उसको हम यूज करते हैं अनकाउंटेबल नाउन के साथ, और अब ये जो तीन हमें यहाँ पे गिवन है इन सबको हम यूज करते हैं काउंटेबल नाउन के साथ। तो पहले ही तो देख लेते हैं पहली सिमिलरिटी क्या है इनकी, कि हम इन तीनों को काउंटेबल नाउन, इसको भी, इसको भी और इसको भी, तीनों को हम काउंटेबल नाउन के साथ यूज करते हैं। ठीक है, तो पहला तो ये हो गया। दूसरा जो फ्यू है वो हमारा नेगेटिव सेंस में यूज होता है। फ्यू से हमें क्या पता चलता है, नेगेटिव सेंस के बारे में पता चलता है। और आ फ्यू से हमें पॉजिटिव सेंस दिखता है, पॉजिटिव सेंस के बारे में पता चलता है। और द फ्यू से भी हमें पॉजिटिव ही पॉजिटिव सेंस के बारे में पता चलता है। तो ये तीनों बातें हमारी समझ में आ गई। अब देख लेते हैं इनका मीनिंग। फ्यू का मतलब होता है ना के बराबर, फ्यू मतलब होता है थोड़ा सा, बहुत कम, इसमें होता है ना के बराबर, वही सेम जैसे हमने लिटिल में किया था, ना के बराबर, यानी कि नोट मैनी, इसको हम बोलेंगे नोट मैनी, ठीक है, ज़्यादा नहीं, तो ना के बराबर। और आ फ्यू, आ फ्यू मतलब होता है थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा यानी सम, इसको हम बोलेंगे सम यानी कुछ, ठीक है, थोड़ा सा। अभी देख लेते हैं दा फ्यू, दा फ्यू मतलब है जो भी थोड़ा सा है सब, जो भी थोड़ा सा है सब, यानी कि जो भी थोड़ा सा है वो सब कुछ, ठीक है। तो ये है दा फ्यू का मतलब, यानी कि नोट मैनी, इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं not many but all there are, all there are. तो यहाँ पे जो भी थोड़ा सा है सब, तो तीनों का मतलब समझ में आ गया होगा। अब देखो यहाँ पे फ्यू जो है वो ना के बराबर है, यानी कि उसका नेगेटिव सेंस है, ठीक है, वो है नेगेटिव सेंस। अभी जो फ्यू है हमारा, ये होता है हमारा प्लूरल के लिए, प्लूरल हमारे नाउन के लिए यूज होता है ये वाला, और आ फ्यू भी हमारे प्लूरल नाउन के लिए ही होता है, इसको भी हम प्लूरल के लिए करते हैं, और दा फ्यू को भी हम प्लूरल में यूज करते हैं। आ, ये भी तीनों बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। एक तो हमारा क्या है कि हम इनको काउंटेबल नाउन के साथ यूज करते हैं, दूसरा इन तीनों को हम प्लूरल फॉर्म में यूज करते हैं, तीसरा हमने क्या देखा कि फ्यू को हम नेगेटिव सेंस में और आ फ्यू और दा फ्यू को हम पॉजिटिव सेंस में यूज करते हैं। तो इतना सब कुछ क्लियर हो गया होगा आपको। और फिर हम क्या करते हैं, इनको काउंटेबल नाउन के साथ यूज करते हैं। ये मैंने आपको बता ही दिया, अभी ये काउंटेबल के साथ होता है। अभी क्या करेंगे, हम यहाँ पे कुछ सेंटेंस लिखेंगे और फिर उसके थ्रू हम इनको समझ लेंगे अच्छे से। तो देख लेते हैं यहाँ पे फ्यू पर्सन्स, अब देखो पर्सन्स का यूज किया है मैंने, यानी कि प्लूरल नाउन का यूज किया है। तो few persons can keep a secret. तो सेंटेंस क्या है कि फ्यू पर्सन यानी कि ना के बराबर लोग ऐसे होते हैं जो सीक्रेट को रख पाते हैं, यानी कि किसी के भी मन में मतलब कुछ ऐसे बहुत ही कम ऐसे ना के बराबर ऐसे पर्सन होते हैं, यानी कि ऐसे पर्सन होते ही नहीं है जो सीक्रेट को रख ले, होंगे भी तो बिल्कुल नेगेटिवली, यानी कि नेगेटिव सेंस ना के बराबर होंगे। तो ये आपको समझ में आ गया, क्लियर हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं, few town in India. India में फ्यू टाउन यानी कि कुछ ही ऐसे टाउन हैं हैव पब्लिक libraries. तो देखो इंडिया में फ्यू यानी कि ना के बराबर ही, ना के बराबर ही ऐसे टाउन है जहां पर पब्लिक लाइब्रेरी है। तो ये समझ में आ गया आपको दोनों सेंटेंस, यानी फ्यू के बारे में अच्छे से क्लियर हो गया। अभी चलते हैं आ फ्यू की तरफ। तो देख लेते हैं a few persons can write correct English. तो यहाँ पे क्या देखा, आ फ्यू यानी कि बहुत थोड़े से, फ्यू मतलब मैंने बताया था सम, आ फ्यू मतलब सम, सम पर्सन ऐसे हैं जो कि करेक्ट English लिख पाते हैं, लिख सकते हैं। तो हमने बात की है आ फ्यू की, यानी कि पर्सन तो हैं, यानी कि नहीं है, थोड़े से हैं, बट आ फ्यू है। तो ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं the few, the few book, the few books he had. तो कुछ ऐसी किताबें जो उसके पास थी, he had were taken, were taken by the thief. तो यहाँ पे क्या लिखा है कि कुछ ही किताबें, जो किताबें मतलब जो थोड़ी, जो भी थोड़ी सी हैं वो सारी, जो भी थोड़ी सी हैं वो सब चोरों के द्वारा चुरा ली गई, ले ली गई। तो यहाँ पे देख लिया आपने the few मतलब not many but all there are, मतलब ज़्यादा नहीं बट जितनी भी थी वो उसको चोर चुरा कर ले गए। तो अभी हमने few, a few, the few तीनों में डिफरेंस देख लिया है, तीनों आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी चीज़ क्लियर नहीं आई तो आप दोबारा रिपीट करके देख सकते हैं, आ, क्योंकि यहाँ पे इसके अलावा कुछ और ऐसा नहीं बचा जो इनके बारे में बताया जाए, क्योंकि यही इनके रूल है फ्यू, आ फ्यू और दा फ्यू के। तो अभी हम क्या देखते हैं, नेक्स्ट चलते हैं अपने नेक्स्ट adjective की तरफ। आ, जो हमारा नेक्स्ट adjective है वो है मच और मैनी। तो इसमें कुछ ज़्यादा मच और मैनी ज़्यादा टफ नहीं है, ये अच्छे से आपको जल्दी समझ में आ जाएंगे। देखो मच और मैनी, अब मच मतलब होता है ज़्यादा, मच का मतलब होता है ज़्यादा, और मैनी का मतलब होता है बहुत से। तो यहाँ पे बहुत ही क्लियरली समझ में आ जाएगा, इजीली आपको समझ में आ जाएगा। देखो मच जो है इसका मतलब है ज़्यादा, और दूसरा इसको हम यूज़ करते हैं अनकाउंटेबल नाउन के साथ, अनकाउंटेबल नाउन के साथ इसको यूज़ करते हैं। और मैनी मतलब होता है बहुत से, और इसको यूज़ करते हैं काउंटेबल नाउन के साथ। तो सिंपल सा है हमारा कि मच को हम अनकाउंटेबल के और मैनी को काउंटेबल के साथ यूज़ करते हैं। दूसरा हम क्या देखते हैं कि जो मच है उसको हम क्वांटिटी के लिए यूज़ करते हैं, क्वांटिटी यानी कि परिमाण, मात्रा बताने के लिए, मात्रा। और जो मैनी है हमारा, मैनी को हम यूज़ करते हैं नंबर के लिए, नंबर यानी संख्या में, क्योंकि हम इसको काउंट कर सकते हैं तो संख्या में बता सकते हैं, हम इसको काउंट नहीं कर सकते तो हम इसको मेजर करके बता सकते हैं कि भाई एक किलो है, दो किलो है, इसको हम क्वांटिटी में बता सकते हैं। ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, देखो दोनों को, मच और मैनी, मच एंड मैनी।
इन दोनों का ही यूज कहाँ पर होता है? नेगेटिव सेंटेंस में, नेगेटिव एंड इंटेरोगेटिव। तो दोनों को ही हम नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में यूज करते हैं। ठीक है, आ, तो ये समझ में आ गया होगा कि नेगेटिव और इंटेरोगेटिव में दोनों का यूज होता है, इन दोनों का यूज हमारा पॉजिटिव में नहीं होता है। तो अभी देख लेते हैं इनको, बस ये इनके रूल थे, अभी इनको हम सेंटेंस देख लेते हैं इनके। तो जैसे I have not much money, तो अब मनी क्या है हमारा? अनकाउंटेबल नाउन है, मनी अनकाउंटेबल है। तो he have not much money, उसके पास ज़्यादा पैसे नहीं है। मच इसलिए हमने इसके, अब देखो अनकाउंटेबल है तो हमने मच का यूज़ किया है, पहली हमारी कंडीशन कंप्लीट होती है। दूसरा क्वांटिटी, मनी को हम किसमें मेजर करते हैं? क्वांटिटी में, दूसरी कंडीशन कंप्लीट हो गई। तीसरा हमारा नेगेटिवली यूज हुआ है, यानी कि थर्ड हमारी कंडीशन यहाँ पे कंप्लीट होती है। तीनों रूल हमारे इसके अंदर आ जाते हैं। तो I have not much money, clear है। तो अभी देख लेते हैं नेक्स्ट सेंटेंस। अभी हम इसको इंटेरोगेटिव में, अगर हम इसको इंटेरोगेटिव में करें तो क्या करेंगे? Have I much, have I much money, कि क्या मेरे पास ज़्यादा पैसे हैं, क्या मेरे पास ज़्यादा पैसे हैं, या फिर इसको लिख ले हैव यू मच मनी, क्या तुम्हारे पास ज़्यादा पैसे हैं। तो देखो यहाँ पे भी हम इसको यूज कर सकते हैं इंटेरोगेटिव में भी। तो ये इंटेरोगेटिव की कंडीशन हमारी यहाँ कंप्लीट हो जाती है। तो अभी हमें समझ में आ गया कि मच को हमें कहाँ यूज करना है। अभी देख लेते हैं मैनी के लिए। तो मैनी में क्या आ जाएगा, अभी हम क्या करेंगे, मैनी को काउंटेबल नाउन के साथ यूज करेंगे। तो आई हैव मैनी, अब काउंटेबल कोई चीज ले लेते हैं जैसे cars, I have many cars, कि मेरे पास बहुत सी कार है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि मैनी के साथ हमने कार का यूज किया है। कार हमारा क्या है, काउंटेबल है, इसको हम काउंट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम इसको इंटेरोगेटिव में बनाएं तो इंटेरोगेटिव में क्या बनाएंगे, हैव यू मैनी कार्स, क्या आपके पास बहुत सी कार हैं। तो हमने देखा कि हमने इसको इंटेरोगेटिव में भी बना लिया है। तो अभी यहाँ पे मच और मैनी में डिफरेंस तो हमें समझ में आ गया, लेकिन हमने क्या कहा था कि इसको हम नेगेटिव और इंटेरोगेटिव के साथ यूज करेंगे। तो अभी मैं इसको क्या बोल रही हूँ कि हम इनको अफर्मेटिव में भी यूज कर सकते हैं, बट अफर्मेटिव में यूज करने के लिए एक कंडीशन का होना जरूरी है। तो अभी देखते हैं क्या, तो यहाँ पे लिख लेते हैं, ऊपर स्पेस है यहाँ पर, अफर्मेटिव। तो अफर्मेटिव सेंटेंस, अफर्मेटिव सेंटेंस में भी हम मच और मैनी का यूज कर सकते हैं। तो कैसे कर सकते हैं, कब, जब मच और मैनी इनके साथ सब्जेक्ट के साथ इसका यूज हो रहा हो, यानी कि किसी भी सब्जेक्ट के साथ मच और मैनी का यूज हो रहा हो, तब हम इसको अफर्मेटिव में भी कर सकते हैं। अब कैसे कर सकते हैं, जैसे मच मिल्क इज रिक्वायर्ड, ठीक है, मच मिल्क इज रिक्वायर्ड। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, मच मिल्क। मिल्क क्या है हमारा, मिल्क है हमारा सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट के साथ मैंने मच का यूज कर दिया, तो ज्यादा दूध की रिक्वायरमेंट है, तो मच मिल्क इज रिक्वायर्ड। तो ये समझ में आ गया आपको कि जब हमारे पास सब्जेक्ट के साथ हमने मच और मैनी लगाया हो तो हम इसको अफर्मेटिव में भी यूज कर सकते हैं। या फिर एक और देख लेते हैं हम यहाँ पे, आ, many people, uh, many people come to see the temple, see the temple. थोड़ा स्पेस कम है यहाँ पर तो फिर भी आप समझ सकते हो। हाँ देखो, many people come to see the temple, तो बहुत से लोग मंदिर देखने के लिए आते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, मैनी का यूज हमने कहाँ पर कर दिया, सब्जेक्ट के साथ कर दिया अफर्मेटिव सेंटेंस में। तो अभी हमने यहाँ पे क्या रूल देखा था कि मच और मैनी को हम सिर्फ नेगेटिव और इंटेरोगेटिव में यूज करते हैं, बट मैंने क्या बोला कि अगर सब्जेक्ट के साथ हम इसको यूज करें, सब्जेक्ट के साथ, तो सब्जेक्ट के साथ अगर हम यूज करें इसको तो हम अफर्मेटिव सेंटेंस में भी मच और मैनी का यूज कर सकते हैं। तो अभी ये समझ में आ गया होगा, लेकिन ऑब्जेक्ट के साथ नहीं कर सकते हम, सब्जेक्ट के साथ तो कर सकते हैं बट हम इसको ऑब्जेक्ट के साथ नहीं कर सकते। अभी अगर हम बोले कि भाई ऑब्जेक्ट के साथ क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि अभी यहाँ पे ऑब्जेक्ट के साथ करने के लिए कुछ कंडीशन को पूरा करना पड़ेगा। कर तो सकते हैं बट हमें कुछ कंडीशन को पूरा करना पड़ेगा, और वो क्या कंडीशन है तो यहाँ देख लेते हैं, कंडीशन देख लेते हैं, आ, या फिर इसको यहाँ पे इरेज कर देते हैं। अगर आपको देखना हो तो थोड़ा बैक करके आप देख सकते हो। इतना मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा इरेज कर देती हूँ, ये वाला मैं इरेज कर देती हूँ पार्ट, जिससे कि इसके, इसको थोड़ा और आगे समझ सकें। तो देख लेते हैं अभी। तो अभी मैंने क्या बताया आपको कि हमने अफर्मेटिव में सब्जेक्ट के साथ यूज की, अफर्मेटिव में सब्जेक्ट के साथ यूज किया, बट इसको ऑब्जेक्ट के साथ यूज नहीं कर सकते। लेकिन अगर मैं बोलूँ कर सकते हैं तो यहाँ पे कुछ कंडीशन को फॉलो करना पड़ेगा। अब वो कंडीशन क्या है कि जैसे मच और मैनी है तो मच और मैनी को हम यूज कर सकते हैं अगर सेंटेंस में क्या वर्ड आए हुए हों, एज, हाउ और टू।
अगर ये तीनों वर्ड हमारे आए हुए हैं सेंटेंस के अंदर तो हम मच और मैनी को एज ए ऑब्जेक्ट, मतलब मच और मैनी प्लस ऑब्जेक्ट हम यूज कर सकते हैं, यानी कि मच और मैनी को हम ऑब्जेक्ट के साथ भी यूज कर सकते हैं। तो अभी कैसे सेंटेंस समझ लेते हैं कि कैसे कर सकते हैं इसको रूल के थ्रू। रूल देख लेते हैं, हम सेंटेंस देख लेते हैं यहाँ पे। जैसे I don't have, I don't have too much money. तो हमने क्या देखा यहाँ पे कि मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं है, I don't have much money. तो हमने क्या देखा, इसको हमने ऑब्जेक्ट के रूप में यूज कर दिया, मच को, मच को ऑब्जेक्ट के, लेकिन साथ में हमने क्या लगाया है, मच के ऑब्जेक्ट लगाया है, बट टू वर्ड का यूज हुआ है। तो क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि हम मच और मैनी को ऑब्जेक्ट के साथ भी यूज कर सकते हैं, लेकिन किस कंडीशन में कर सकते हैं कि उसके साथ एज, हाउ और टू का यूज हुआ हो। नेक्स्ट एक और देख लेते हैं सेंटेंस, एक नेक्स्ट सेंटेंस और देख लेते हैं यहाँ पे हम, जैसे I do not, I do not remember how many persons come here, came here. I don't know remember कि मुझे याद नहीं है how many persons came here, कि यहाँ कितने लोग आए। तो देखो हमने क्या यूज किया है, मैनी का पर्सन्स के साथ यूज किया है ऑब्जेक्ट में, लेकिन हमारे पास क्या कंडीशन मिली है कि हाउ लग गया है। तो सिंपल सी बात है, अभी एक बार हम इसको रिवीजन कर लेते हैं क्योंकि हो सकता है अच्छे से आपको क्लियरली समझ ना आया हो, फिर भी देख लेते हैं। देखो मच और मैनी, हमने दो की बात की थी, मच और मैनी। मच माने होता है ज़्यादा और मैनी माने होता है बहुत से। मच का यूज करते हैं हम अनकाउंटेबल नाउन के साथ और मैनी का यूज करते हैं हम काउंटेबल नाउन के साथ। मच हम क्वांटिटी बताने के लिए करते हैं और मैनी हम नंबर बताने के लिए करते हैं। और मच और मैनी दोनों का ही हम नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में यूज करते हैं, ठीक है। बट मैंने आपको क्या बताया कि हम इसको नेगेटिव और इंटेरोगेटिव में यूज कर सकते हैं, लेकिन फिर मैंने बोला कि हम इसको अफर्मेटिव में भी यूज कर सकते हैं। कब? जब मच और मैनी सब्जेक्ट के साथ आया हो, ठीक है। यहाँ पर हमने कुछ एग्जाम्पल देखे, फिर उसके बाद हमने देखा कि हम इसको ऑब्जेक्ट में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ऑब्जेक्ट में यूज करने के लिए हमें कुछ कंडीशन की जरूरत है कि इसके साथ एज, हाउ और टू वर्ड का यूज हुआ हो तो ही हम इसको ऑब्जेक्ट के साथ यूज कर सकते हैं, अदरवाइज और कहीं हम इसको ऑब्जेक्ट के साथ यूज नहीं कर सकते। तो आई थिंक आपको मच और मैनी से रिलेटेड जितनी भी बातें थी वो अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। तो नेक्स्ट चलते हैं अपने, तो अभी देख लेते हैं, नेक्स्ट चलते हैं अपने दूसरे adjective की तरफ जो है हमारा होल और ऑल। तो होल और ऑल, होल मतलब होता है पूरा, पूरा मतलब सारा, ठीक है, और ऑल मतलब होता है सभी। तो होल और ऑल, इन दोनों को देख लेते हैं। होल का मतलब होता है पूरा और ऑल का मतलब होता है सभी। तो अगर हम होल को adjective के रूप में यूज करते हैं, होल को हम एज एन adjective यूज करते हैं, अगर हम एज एन adjective अगर हम होल को यूज करते हैं तो होल से पहले हम दा का यूज करेंगे, तो हम करेंगे दा प्लस होल। ठीक है, कब? जब हम इसको एक adjective के रूप में यूज करते हैं तो दा प्लस होल का यूज करेंगे। ठीक है, अभी इसको सेंटेंस देख लेते हैं, जैसे he wasted the whole day, whole day. तो यानी कि जब हम उसको एज एन adjective यूज करते हैं कि पूरा दिन, अब दिन से पहले हमने पूरा वर्ड लगाया है तो पूरा हमारा adjective हो गया, लेकिन जब हम इसको adjective के रूप में यूज करेंगे तो हम इससे पहले दा का भी यूज कर देंगे, यानी कि दा होल का यूज करेंगे। तो he wasted the whole day. Next एक और देख लेते हैं, जैसे I worked, I worked the whole day, कि मैंने पूरा दिन काम किया। तो हमने होल से पहले क्या लगा दिया, यहाँ पे दा का यूज कर दिया, होल से पहले हमने दा का यूज कर दिया। ये आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर हम इसको as a proper noun use करते हैं, as a proper noun, whole को अगर हम as a proper noun use करते हैं तो हम क्या लगाएंगे, अगर होल को हम as a proper noun use करते हैं तो हम क्या लगाएंगे, तो हम इससे पहले दा होल और ऑफ का यूज करेंगे, प्लस ऑफ का यूज करेंगे। कब? जब हम इसको as a proper noun use करेंगे। और एज ए adjective करेंगे तो हम दा होल का यूज करेंगे, और एज ए प्रॉपर नाउन करेंगे तो हम धा, दा होल ऑफ, तो हम किसका यूज करेंगे, अगर एज ए प्रॉपर नाउन करेंगे तो हम दा होल ऑफ का यूज करेंगे। तो अभी इसको सेंटेंस देख लेते हैं, एक सेंटेंस के थ्रू समझ लेते हैं। यहाँ पर the whole of Rajasthan was in the grip of drought. तो यहाँ पे हमने क्या देखा, देखो द होल ऑफ यानी कि पूरा का पूरा राजस्थान, ड्रॉट, ड्रॉट मत, आ, का मतलब होता है सूखा, ड्रॉट का मतलब होता है सूखा, ग्रिप मतलब होता है पकड़, तो सूखे की पकड़ में था, यानी कि पूरे के पूरे राजस्थान में सूखा फैल गया। तो पूरा का पूरा राजस्थान सूखे की पकड़ में था, ग्रिप में था। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, हमने इसको प्रॉपर नाउन की तरह यूज किया है होल ऑफ राजस्थान को, आ, तो यहाँ पे हमने द होल ऑफ का यूज किया है। तो अभी आपको ये समझ में आ गया होगा होल का यूज हम कैसे करते हैं। अभी हम देख लेते हैं ऑल। जैसे कि हमने देखा कि होल में सिर्फ हमारे दो ही रूल हैं, तो ऑल में भी हमारे सिर्फ दो ही रूल हैं। तो यहाँ पे ज़्यादा रूल की, ज़्यादा यहाँ पे समझने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें कोई ज़्यादा रूल नहीं है। होल और हॉल और ऑल दोनों के बहुत कम रूल हैं। तो ऑल को अगर हम प्लूरल नाउन के साथ यूज़ करते हैं, ठीक है, ऑल प्लस प्लूरल नाउन। अगर हम इसको प्लूरल नाउन के साथ यूज करते हैं, प्लूरल नाउन तो आपको पता ही है क्या होता है, अगर हम इसको प्लूरल नाउन के साथ यूज करते हैं तो हम क्या करेंगे, all plus the plus plural noun का यूज करेंगे। ठीक है, तो हमारा रूल क्या होगा कि ऑल के बाद हम दा लगा देंगे। तो इसको एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे all the students were happy, कि सारे के सारे स्टूडेंट्स खुश थे। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट इसका एक और रूल देख लेते हैं, क्योंकि ये तो सिंपल सा ही रूल है, क्योंकि हमें क्या लगाना है, सिर्फ ऑल द लगाना है, किससे पहले, प्लूरल नाउन से पहले। तो यहाँ पे हम दूसरा रूल देख लेते हैं कि ऑल और प्लस पॉजेसिव नाउन का यूज करेंगे हम। ऑल, अगर हमें पॉजेसिव नाउन गिवन है, यहाँ पे पॉजेसिव नाउन का यूज हो रहा है यहाँ पे, तो हम उसके साथ ऑल लगाएंगे। ठीक है, पॉजेसिव नाउन से पहले हम ऑल का यूज करेंगे। तो देख लेते हैं कैसे, जैसे ऑल माई फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखो माई क्या है, पॉजेसिव नाउन है, तो इससे पहले अगर ऑल आ रहा है वहां पे तो हम ऑल का यूज करेंगे। All my friends went to party, कि मेरे जितने भी दोस्त थे वो पार्टी में गए, वेंट टू पार्टी। ठीक है, तो ये आपको क्लियर हो गया कि जो पॉजेसिव नाउन है उससे पहले ऑल का यूज करेंगे। अगर उसके साथ क्या आ रहा है, हमारा कॉमन नाउन आ रहा है, तो all my friends went to party. या फिर हम करेंगे he spent all his money, कि उसने अपने सारे पैसे खत्म कर दिए, all his money, he spent all his money. तो हमने क्या देखा, देखो पॉजेसिव नाउन है और उससे पहले हमने ऑल का यूज किया है, यहाँ पर माई है और उससे पहले हमने ऑल का यूज किया है, यानी कि पॉजेसिव नाउन से पहले भी ऑल का यूज होता है। ठीक है, अगर यहाँ पे हमें फिल इन द ब्लैंक्स में कहीं पर भी होल और ऑल को हमें दे रखा है तो हम वहाँ पे ऑल का यूज करेंगे। ऐसी हमें ये जितने भी हमने यहाँ पे रूल पढ़े हैं वो आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे कि होल और ऑल में क्या डिफरेंस है और उनको हम कहाँ पर यूज करते हैं। तो नेक्स्ट चलते हैं अपने अनादर, अदर और एनी अदर की तरफ। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं अनादर, अदर और एनी अदर, तीनों में क्या फर्क है। तो ये बहुत सिंपल सा है, अनादर, अदर और एनी अदर, दोनों इनका सेम ही मीनिंग होता है एक दूसरे से। अनादर मतलब दूसरा, अदर माने भी दूसरा और एनी अदर माने भी दूसरा, तो इनका मीनिंग होता है दूसरा। ठीक है, अभी यहाँ पे क्या डिफरेंस है, तो ये जो अनदर है वो हमारा सिंगुलर नाउन के लिए यूज होता है। किसके लिए यूज होता है, सिंगुलर नाउन के लिए यूज होता है अदर का यूज हमारा। अनदर का यूज हमारा होता है सिंगुलर नाउन के लिए और अदर का यूज होता है हमारा प्लूरल नाउन के लिए। और एनी अदर, एनी अदर का यूज हमारा सिंगुलर और प्लूरल दोनों में होता है, सिंगुलर और प्लूरल दोनों नाउन के लिए होता है।
ठीक है, ये समझ में आ गया, क्लियर हो गया कि अनादर को हम सिंगुलर नाउन के साथ यूज करते हैं, अदर को हम प्लूरल नाउन के साथ यूज करते हैं और एनी अदर को हम सिंगुलर और प्लूरल दोनों के साथ करते हैं। अभी ये देख लेते हैं हम, आ, इनको हम करते हैं पॉजिटिव में, पॉजिटिव नाउन, पॉजिटिव सेंटेंस में यूज करते हैं, पॉजिटिव सेंटेंस। अदर को भी हम पॉजिटिव सेंटेंस में करते हैं, पॉजिटिव सेंटेंस में यूज करते हैं इसको भी हम, बट एनी अदर को हम नेगेटिव सेंटेंस में यूज करते हैं, नेगेटिव सेंटेंस। तो ये आपको क्लियर हो गया। तो देख लेते हैं इनके एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के थ्रू इसको हम समझ लेते हैं। तो बहुत आसान है ये, देख लेते हैं। जैसे he has, he has purchased another book, he has purchased another book. तो ये देखो उसने दूसरी किताब खरीदी, ठीक है, उसने दूसरी किताब खरीदी। तो ये हमारा क्या हो गया, सिंगुलर नाउन हो गया, सिंगुलर हो गया, ठीक है। अभी अगर हम इसको प्लूरल में लिखें तो देखो क्या लिखेंगे, he has purchased, he has purchased other books, कि उसने दूसरी किताबें खरीदी। तो यहाँ पे क्या आ गया, अदर बुक्स, क्योंकि ये प्लूरल है तो अदर का यूज किया है, सिंगुलर है तो अनदर का यूज किया है। अगर हम इसको ऐसे लिखें, ही हैज नॉट परचेस्ड, कि उसने नहीं खरीदी कोई भी बुक, तो any other book, any other book, उसने कोई भी बुक नहीं खरीदी या फिर उसने कोई भी दूसरी बुक्स नहीं खरीदी। तो यहाँ पे हम बुक का भी यूज कर सकते हैं और बुक्स का भी, यानी कि प्लूरल और सिंगुलर दोनों। बट यहाँ पे क्या कंडीशन है कि ये हमारा नेगेटिव है, तो नेगेटिव में हम एनी अदर का यूज करेंगे और सिंगुलर और प्लूरल दोनों के साथ कर सकते हैं। और हमारा प्लूरल है तो हम अदर का यूज करेंगे और सिंगुलर है तो हम अनदर का यूज करेंगे। तो क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट देख लेते हैं अभी, she has visited, she has visited other places. तो देखो हमने क्या लिखा है, she has visited other places, कि उसने दूसरी जगह देखी, मतलब काफी दूसरी जगह पर वो घूमी, दूसरी जगहों को घूमा। लेकिन अगर हम प्लेस की बात करें, खाली एक सिंगुलर हम इसकी बात करें तो आएगा अनदर प्लेस, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, अनदर प्लेस, कि she has visited another place, कि उसने दूसरी जगह घूमी और उसने बहुत सारी जगह घूमी तो अदर प्लेसेस आएगा। लेकिन अगर हम इसको नेगेटिव में यूज करें कि she has not, कि उसने कोई भी दूसरी जगह नहीं घूमी, दूसरी जगह नहीं देखी, she has not visited, तो हम यूज करेंगे एनी अदर का, एनी अदर प्लेस सिंगुलर में लिखना है तो एनी अदर प्लेस और प्लूरल में लिखना है तो प्लेसेस। ठीक है, क्लियर हो गया आपको। तो अभी हमने क्या समझा, अनदर, अदर और एनी अदर के बीच में कि जो अनदर है वो सिंगुलर नाउन के लिए यूज होगा, अदर जो है वो प्लूरल नाउन के लिए यूज होगा और एनी अदर सिंगुलर और प्लूरल दोनों नाउन के लिए यूज होगा। अनदर का यूज हम पॉजिटिव सेंटेंस में करेंगे, अदर का यूज हम पॉजिटिव सेंटेंस में करेंगे, दोनों का हम पॉजिटिव में करेंगे। ठीक है, और बट एनी अदर का हम नेगेटिव में करेंगे। तो आई थिंक ये आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे सारे रूल कि कहाँ पर हम किसको यूज करना है। और मुझे लगता है कि आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरे ये रूल्स, ये सारी वीडियो अगर अच्छे से पसंद आई हो, अच्छे से समझ आई हो, आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.